हाँ जी, hello everyone, am I audible? Can you please confirm if I am audible to you? हाँ जी, एक बार बता दीजिए क्या मैं ऑडिबल हूं आप सभी के लिए? ऑप्टिमम टाइम रिक्वायर्ड, हाँ जी बताएं भाई। ओके जी, सो एज यूजुअल पेपर कहा गया था कि एपीएफसी का टफ आएगा, लेकिन मैंने बीच में ही जाकर के आपको बताया था कि EPFO अगर उन्होंने टफ दिया है तो कुछ पोर्शन एपीएफसी में वो इजी देंगे। तो इंग्लिश अगर मैं कहता हूं तो 20 क्वेश्चन उन्होंने इंग्लिश के दे दिए हैं, लेकिन वो इजी हैं। Questions are easier than EPFO in APFC examination, only in English section. Paper lengthy है, डीआई भी डाली है उन्होंने मैथ्स में, रीजनिंग का सिर्फ एक क्वेश्चन है। हाँ जी, रीजनिंग का सिर्फ एक क्वेश्चन है। अगर किसी ने EPFO EO की आंसर की डाउनलोड नहीं किया तो टेलीग्राम पे अवेलेबल है, वहां जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। उसका डिस्कशन हमने एक सेपरेट वीडियो में कर दिया है ऑलरेडी। ठीक है जी, हाँ जी, तो शुरू करें भाई। प्रणाम जी। जैटिट्यूड जी, बोला था या नहीं बोला था कि भाई जो एपीएफसी है वो थोड़ा सा इजी आएगा? हाँ जी बिल्कुल, ये भी बोला था कि भाई ईओ एओ वाला ही पढ़ लेना एक बार, ठीक है। चलो तो क्वेश्चंस की आंसर की देखना शुरू करते हैं। डिटेल डिस्कशन हम लोग कल करेंगे भाई। देखो ये था पैसेज, ठीक है, पैसेज का आपके पास क्वेश्चन था सिंपली, ठीक है। अगर हम बात करें, हाँ जी बिल्कुल, यहां पर सिंपल पैसेज था। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है डी, ठीक है, area meant for sustainable farming that works in tandem with nature, D answer है भाई, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, सेकंड क्वेश्चन यहां पर सीधा सीधा सिंपल सी ऑप्शन की तरफ इशारा कर रहा है कि सी ऑप्शन आपका आंसर होगा, बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। थर्ड क्वेश्चन आप देख सकते हैं, third question, what does a tiny share of grain was processed. अब इस क्वेश्चन में मार्केटिंग वर्ड देख करके आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे, ठीक है, बट आंसर यहां पर क्या था, the demand for millet is not very encouraging in market, ठीक है, इसलिए सी ऑप्शन आपका आंसर रहेगा। हाँ जी, सी ऑप्शन आपका क्या रहेगा, आंसर रहेगा। फोर्थ क्वेश्चन देखो भाई, हाँ जी, ये था introduction of small scaled localised mechanical milling से रिलेटेड। अगर आप इसकी बात कर रहे हैं मैकेनिकल मिलिंग की, तो वहाँ पर इंप्रोवाइज्ड मशीन्स की बात हुई थी। किसकी बात हुई थी? इंप्रोवाइज्ड मशीन्स की बात हुई थी। Fourth question C answer, fourth question C answer. ठीक है जी, ये बुकलेट सी है भाई, याद रखना बुकलेट सी है। हाँ जी, फिफ्थ क्वेश्चन देखो, ये रहा, millet yield has increased because, ठीक है, मिलेट यील्ड इंक्रीज हो गई थी पैसेज के अकॉर्डिंग। अब ये क्यों इंक्रीज हुई थी? क्योंकि वहाँ पर सस्टेनेबल फार्मिंग प्रैक्टिसेस जो थे वो फॉलो होने लगे थे। तो ए ऑप्शन सबसे सूटेबल लगता है, यही आपका आंसर रहेगा। A option will be your answer. ठीक है, ओवरऑल पेपर जो था वो लेंथी था भाई, बिल्कुल no doubt this was a lengthy paper. अब यहाँ पर ये जो है पूछ लिए गए हैं, ग्रामर नहीं पूछी गई है, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी पूछे गए हैं। ठीक है, तो ये देखो सिक्स्थ क्वेश्चन बिफोर द जज वाला है, ठीक है, और इसको आपने अरेंज करना था। सिक्स्थ क्वेश्चन का आंसर है सी, क्यू एस पी आर। ठीक है जी, sixth question answer C. Seventh question देखो, seventh question answer is D, Q S P R, answer is D. इसकी कंप्लीट आंसर की भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, ठीक है, आप वहाँ से भी बाद में डाउनलोड कर लेना। हाँ जी, question number eight, question number eight देखो ये भी अरेंजमेंट वाला क्वेश्चन है। अब अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन को आप देखते हैं, ठीक है, एट्थ क्वेश्चन है, ए आंसर है क्यू पी एस आर, ए आपका सीधा सीधा आंसर बनेगा भाई। नाइन्थ क्वेश्चन ये रहा भाई, his vengeful and diabolical nature, P R की कॉम्बिनेशन बनेगी, पी आर की कॉम्बिनेशन आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, has been given only in D option. हाँ जी भाई, तीन घंटे लगता तो है कि तीन घंटे चाहिए थे बिल्कुल, बट तीन घंटे वो देते नहीं है। हाँ जी, टेंथ क्वेश्चन देखो भाई, टेंथ क्वेश्चन का आंसर है भाई B, R S P Q. इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन आप सभी को हुई होगी, ठीक है, बट ये सीधा सीधा आपका आंसर बनेगा। हाँ जी, चलो नेक्स्ट, ये था भाई, यहाँ पर जो आपको बेसिकली यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे ये टाइप का आपको पोर्शन दे दिया गया इटैलिक्स में, इसका आपको सही मीनिंग बताना है, ठीक है। अ, जैसे यहाँ पर दिया गया which is too great and beautiful to be expressed in words, that is called ineffable, which can not be explained in words, that is called ineffable. हाँ जी, उसे क्या कहते हैं? इनएफेबल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या था आपके पास? पोवर्टी स्ट्राइकन। पोवर्टी स्ट्राइकन क्या होता है? नीडी, ठीक है, उसे जरूरत होती है। हाँ जी, हाँ जी, उसे क्या होती है? जरूरत होती है। तो ए ऑप्शन सही आंसर है। यहां पर देखो ये रहा thirteenth question, that, uh, sorry, make some speeches that tended to provoke and ignite passions, मतलब भड़काऊ भाषण। भड़काऊ भाषण के लिए हमारे पास ऑप्शन क्या आता है? B, incendiary speeches, incendiary speeches, ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही आंसर रहेगा। हाँ जी, हाँ जी, बी ऑप्शन आपका सही आंसर रहेगा। हाँ जी, चलो next question, sorry, fourteenth question की तरफ चलते हैं। इसका आंसर बताओगे भाई? हाँ जी, इसका आंसर बताओ। सॉरी, पिछले वाला क्वेश्चन था उसका आंसर ये है, एक मिनट, बी ऑप्शन है, ट्वेल्थ का आंसर है बी ऑप्शन भाई, इंडाइंट, ठीक है, ये है आंसर, याद रखना ट्वेल्थ का बी है, ए नहीं है। फोर्टीन्थ का बताओ चलो फटाफट, मेरी गलती थी ट्वेल्थ वाला। हाँ जी, फोर्टीन्थ बिल्कुल सही है भाई, सी पेरोकियल, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है आप लोगों का। फायदा हुआ वोकैबुलरी सेशंस लगाने का या फिर नहीं हुआ? हाँ जी, began dropping steeply all of a sudden, ठीक है, अब इसके लिए हम कैटाक्लिज्म यूज करते हैं, कैटाक्लिज्मिकली आपका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है, कोई चीज एकदम से गिर जाए, डिक्लाइन आ जाए, उसके लिए हम ये यूज करते हैं। सिक्सटींथ क्वेश्चन देखते हैं भाई। हाँ जी, ये रहा, contained several platitudes and generalisation. हाँ जी बताओ सिक्सटींथ क्वेश्चन का क्या आंसर किया? हाँ जी, what was your answer in sixteenth question, बताओ भाई। आंसर रहेगा C option, often used and unoriginal ideas, often used and unoriginal ideas, cliche होता है बेसिकली प्लैटिट्यूड्स ना। हाँ जी, ये आ गया भाई। नेक्स्ट है आपके पास डिसइंटरेस्टेड। डिसइंटरेस्टेड के लिए यहां पर सही आंसर है इंडिफरेंस। हाँ जी, इंडिफरेंस सही आंसर है, तो सही ऑप्शन क्या होगा? ए ऑप्शन आपका सही आंसर होगा भाई, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। कौशल राज जी, सारे क्वेश्चंस ठीक हुए हैं या नहीं, बताओ जल्दी से।
हाँ जी, डेरेलिक्ट स्टेट, डेरेलिक्ट स्टेट। हाँ जी, जेड जी EPFO का कट ऑफ जो है वो लगभग लगभग 20 से 25 नंबर नीचे जाएगा, ये मैं बता देता हूं आपको। हाँ जी, यहां पर आंसर क्या रहेगा? Neglected and broken down, C option, neglected and broken down, C option आपका आंसर है। और सेरेंडिपिटी मैंने बहुत बार कराया है अपनी वोकैबुलरी की क्लासेस में, वही वर्ड आया है serendipitous, encounter with the man on the bus, ठीक है, सडन एंड एब्रप्ट, एक तो ये हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है, अ चांस इवेंट। देखो ये इवेंट नहीं है, यहां पर ये क्लियर, क्लियरली बता दिया गया है कि ये एनकाउंटर है, तो ये क्या होगा, सडन एंड एब्रप्ट होगा, सडन एंड एब्रप्ट होगा, सी ऑप्शन। हाँ जी बिल्कुल वॉल्टर जी बिल्कुल, चलिए हाँ जी, next twentieth question, notwithstanding our victory today we must be careful to avoid a feeling of complacency. Complacency क्या होता है? स्मग एंड सेल्फ सेटिस्फाइड। क्या होता है? Smug and self satisfied. A option यहां पर आपका आंसर रहेगा। हाँ जी, ए ऑप्शन। तो 20 क्वेश्चन में से अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो 20 के 20 डुएबल थे, बट 16 जो है वो ऑन एन एवरेज सभी ने कर दिए होंगे। 16 क्वेश्चंस इंग्लिश में एपीएफसी के आप इजीली कर सकते थे। मैंने बहुत बार बताया था कि एपीएफसी में इंग्लिश की वेटेज बहुत ज्यादा रहेगी, ठीक है, बट हाँ मुझे ये नहीं लगा था कि 20 क्वेश्चंस आ जाएंगे, मेरा अंदाजा सिर्फ इतना था कि 10 क्वेश्चंस आएंगे, लेकिन यहां पर 20 क्वेश्चंस आए। चलिए अब जीएस की कमान संभालते हैं देविंदर सर को। चलिए जी।
Hello students, very warm welcome. और लाइक कर दो सेशन को यार। अब तो आसान ही आया है आपका पेपर एज कंपेयर टू एईओ के। तो करंट अफेयर के अगर मैं वेटेज देखूँ, च-, तीन चार क्वेश्चन आए हैं, थोड़े से ज़्यादा पीछे से बैक से पूछ ली उन्होंने, 2021 ई संजीवनी पूछ लिया गया ना। और पॉलिटी के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आए हैं, वेटेज आई है उसकी, तो उसमें अराउंड 16-17 क्वेश्चन जो थे हमारे पॉलिटी से में आ रखे हैं, और उसमें से 10 से लेके 12 तक जो डुएबल कैटेगरी के थे, और उसको हम डिस्कस करते हैं, है ना। चलो भी मित्रों, लो जी, so I am going to start my lecture, oh sorry session. यहाँ से बच्चे क्वेश्चन नंबर 33 है ना, क्वेश्चन नंबर 33 से चलते हैं बच्चे, हम देखते हैं क्या पूछा गया था। ओके, ई संजीवनी पूछा गया था भाई, एक स्कीम है गवर्नमेंट की और पूछा गया है कि किसको सर्व कर रही है और ऑब्जेक्टिव क्या है। तो याद रखना बच्चे, that promotes the use of medicine, B is the correct option, B is the correct option thirty third का बच्चे। टेलीमेडिसिन जो है उसको प्रमोट कर रही है ई संजीवनी। ऑलराइट जी, उसके बाद बच्चे अगर मैं बात करूं थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन की, थर्टी फिफ्थ कहाँ पे है जी, ये पढ़ाई fifth, uh, finance commission, which of the following, अच्छा स्टेट फाइनेंस कमीशन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया।
है ना। स्टेट फाइनेंस कमीशन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया। पहली स्टेटमेंट बोल रहा है कि वो रिव्यू करता है फाइनेंशियल पोजीशन लोकल गवर्नमेंट्स की, और लोकल गवर्नमेंट दोनों ही आ जाएंगे, पंचायत भी आ जाएगा और म्युनिसिपैलिटी में भी आ जाएगा बच्चे, ये बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है। और दूसरी बोल रहा है कि रिव्यू कर रहा है distribution of revenue between the rural and urban local governments, ये गलत हो गया, ये सेकंड स्टेटमेंट गलत होगी क्योंकि ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेवेन्यू तो डिस्ट्रीब्यूट करता ही है, उसको देखता है, रिव्यू करता है between the state and local governments, है ना। तो रूरल और अर्बन पूछा तो दोनों स्टेटमेंट, ये दूसरी स्टेटमेंट गलत हुई, तो करेक्ट पूछा हुआ था तो बच्चे one and only one only is the correct option, है ना जी। So one only is the correct option. लो जी, उसके बाद thirty six question, thirty six question की अगर बात करूं, कैंपा फंड के बारे में पूछा गया, बोलता कि कौन सी मिनिस्ट्री है जो इसको रेगुलेट करती है, कौन सी मिनिस्ट्री इसको रेगुलेट करती है बच्चे, उसके बारे में पूछा गया। तो क्या लगाया आपने आंसर इसका? सिंपल क्वेश्चन था ये, आप अपने चैट बॉक्स में रिस्पॉन्स दो, क्या आंसर लगाया इसका। वेरी गुड, बायोफन विद श्रुति, 17 करेक्ट है आपके इंग्लिश में से, वेरी गुड बच्चे। क्या आंसर लगाया बच्चों, बताओ फटाफट। सी, पूजा सिंह और शिशिर पाटिल ने सी लगाया बच्चे, बिल्कुल ठीक है। Ministry of environment forest and climate change इस फंड को बच्चे रेगुलेट करता है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। थर्टी सिक्स भी हो, हो जाता है कंप्लीट। उसके बाद आ जाते हैं बच्चे सीधा फोर्टियथ क्वेश्चन पे आते हैं। फोर्टियथ, ये तो बहुत ही आसान था यार, बहुत आसान क्वेश्चन था, हमने पॉलिटी क्लासेस में पता नहीं कितनी बार किया हुआ है बच्चे। फंडामेंटल राइट्स में से क्वेश्चन पूछा गया, कौन सा आर्टिकल है जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का जो प्रोहिबिट करता है employment of children from in factories और माइंस और एनी हजार्डियस एम्प्लॉयमेंट। तो क्या आंसर लगाया आपसे पूछूंगा, बता दो जी। वेरी गुड बच्चे, सी, अरुण दुबे सी बोल रहे हैं, अंजलि पांडे बिल्कुल ठीक, मेघली, अ, मेघाली बिल्कुल ठीक, भास्कर साहब जी बिल्कुल ठीक। आर्टिकल 24 जो है वो बच्चे करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे, ठीक है जी, आर्टिकल 24। आगे बढ़ो मेरे भाइयों, आगे फोर्टियथ के बाद आता है हमारा सीधा फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्टी फिफ्थ। और मैं देख रहा था कि एंशिएंट और एंशिएंट हिस्ट्री की वेटेज काफी ज्यादा है ना, सो फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं हम। हियर इट इज। लो मेरे भाइयों, right of workers, right of workers to resort to strike, ये क्या है? फंडामेंटल राइट है, स्टैट्यूटरी राइट है, कॉमन लॉ है या फिर इक्विटेबल राइट है? बता दो क्या लगाया आपने, क्या लगाया बच्चे, इसका भी बता देना और लाइक कर देना यार सेशन को यार, हम भी सुबह से बैठे हैं, हमारा भी साथ में पेपर चल रहा है आप लोगों के साथ। देखो फंडामेंटल राइट तो नहीं है, फंडामेंटल राइट नहीं है मेरे भाइयों, क्या है बच्चे? स्टैट्यूटरी राइट है, स्टैट्यूटरी राइट है, ठीक है जी। Right to strike is not a fundamental right, right of workers to strike है ना, ये जो है वर्कर्स की स्ट्राइक करने की जो राइट है, हक है, वो स्टैट्यूटरी राइट है। B is the correct option है ना जी। लो मेरे भाई फिफ्टी फिफ्थ हो गया। Let's move to the sixty first question. Okay, बोलता आर्टिकल 43 में, यानी कि डीपीएसपी में डीपीएसपी में एक बात लिखी गई है, है ना, संविधान में, that uh, enjoys the state enjoins the state to endeavor through legislation or economic organization for payment of which of the following wages। किस वेज की जो है बात करी गई आर्टिकल 43 में कि हम अपने वर्कर्स को देंगे, क्या वो लिविंग वेज है, मिनिमम वेज है, फेयर वेज है या फिर नीड बेस्ड मिनिमम वेज है? बता दो क्या लगाया बच्चे। And the answer is B लगाया था सर। अच्छा, एंड द आंसर इज बच्चे ए, लिविंग वेज की बात करते हैं आर्टिकल 43 में, ये याद रखिएगा डीपीएसपी में। So A is the correct option, A is the correct option. Let's move to the seventy second question. Seventy second question है हमारा, लो बड़े भाइयों, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से क्वेश्चन पूछा गया। पूछा क्या गया है कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से इन चार ऑप्शन में से किसके एक्सपेंडिचर्स जो हैं होते हैं, expenditures are charged to the consolidated fund of India, ये क्वेश्चन पूछा गया। यानी कि इनमें से ऐसे कौन से डिग्निटरीज हैं जिनके expenses consolidated fund of India से जाते हैं but without voting, but without voting, not charge made from, they charge upon. So debt charges जिस पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लायबल होगी, बिल्कुल ठीक। प्रेसिडेंट के एक्सपेंसेस या फिर उसके ऑफिस के एक्सपेंसेस विदाउट पार्लियामेंट की जो है परमिशन के द्वारा, बिल्कुल ठीक। सैलरी अलाउंसेस सुप्रीम कोर्ट के, बिल्कुल ठीक। Salary allowances chairman, deputy chairman Rajya Sabha के या फिर स्पीकर, डिप्टी स्पीकर लोकसभा के, बिल्कुल ठीक। One two three four is the correct option, one two three four is the correct option बच्चे, B is the correct option. ठीक है जी, बी, वेरी गुड बच्चे, शाबाश। नम्रता शुक्ला जी बिल्कुल ठीक जी, वन टू थ्री फोर, नम्रता ने करेक्ट किया है आंसर, है ना। लो मेरे भाइयों आगे बढ़ते हैं। सेवेंटी सेकंड के बाद बच्चे हमारा पॉलिटी का आता है seventy seventy seventh question, seventy seventh, seventy seventh, ये अच्छा ये पढ़ा है बच्चे, ये भी हमारा कवर कर रखा था मैंने करंट अफेयर्स में, डेली करंट अफेयर एनालिसिस में कवर किया हुआ था बच्चे। पूछा गया कि ग्रुप ऑफ ट्वेंटी के बारे में क्या करेक्ट नहीं है। पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आपने क्या आंसर लगाया इसका। पहले क्या पूछा था बच्चे, सेवेंटी सेवन का डी, ओके देखते हैं। पहला कि nineteen ninety nine, nineteen ninety nine में जो है फाउंडेशन रखी गई, बिल्कुल ठीक, ठीक है जी, पहली तो ठीक है। दो मिनट यार एसी लगा लें यार। लो जी, सेकंड स्टेटमेंट बोलता है कि एनुअली लीडरशिप होती है, एनुअली सर्कुलेट करती है समिट लीडरशिप, है ना, अकॉर्डिंग टू रोटेटिंग प्रेसिडेंसी होती है, बिल्कुल ठीक। पचासी परसेंट ग्लोबल जीडीपी का रिप्रेजेंट करता है जी ट्वेंटी, बिल्कुल ठीक। और ये जो लिखा है ट्वेंटी कंट्रीज की एक मेंबरशिप है बच्चे, ये गलत हो गया क्योंकि नाइनटीन कंट्रीज की है प्लस यूरोपियन यूनियन है, यूरोपियन यूनियन एक यूनिट है, नॉट एक, एक जो आप बोलोगे कंट्री है, है ना। सो 19 कंट्रीज प्लस यूरोपियन यूनियन, तो 19 कंट्रीज की बात होती है, यहाँ पे 20 कंट्रीज लिखा हुआ है, इसलिए एक गलत हो गया यहाँ पे, है ना जी। कंट्रीज तो ज्यादा होगी ना फिर, क्योंकि 19 प्लस यूरोपियन यूनियन में तो बहुत कंट्रीज हैं। सो आंसर क्या आना था मेरे भाइयों, नॉट करेक्ट पूछा हुआ था, D is the correct option. उसके बाद बच्चे बड़ा सिंपल क्वेश्चन पूछा गया, नोबेल प्राइज के ऊपर पूछ लिया गया क्वेश्चन कि नोबेल प्राइज केमिस्ट्री में 2022 का अवार्ड किया गया, नाम नहीं पूछा उन्होंने, बेसिकली पूछा किस काम के लिए दिया गया बच्चे। तो क्या लगाया था इसका answer, CRISPR Cas nine, lithium ion batteries, paleogeno paleogenomics या फिर क्लिक केमिस्ट्री या फिर बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री। क्या आंसर था? B is the correct answer, ठीक है जी, B is the correct option, Nobel prize जो केमिस्ट्री में दिया गया, है ना। 78 के बाद बच्चे हम चलते हैं सीधा एटीएथ क्वेश्चन में, स्पोर्ट्स कैटेगरी में पूछा गया बच्चे संतोष ट्रॉफी टूर्नामेंट जो कि फुटबॉल टूर्नामेंट है उसके बारे में पूछा गया। ये जो फाइनल मैच था बच्चे रियाद में हुआ था, बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट। और जो फाइनल मैच हुआ था ये कर्नाटक और मेघालय के बीच बीच में हुआ था, कर्नाटक जीत गया था आफ्टर फाइव डिकेड्स। तो इसका ऑप्शन का आंसर क्या आना था, C is the correct option, C is the correct option बच्चे, C is the correct option. Very good जी, शाबाश। लो जी एटीएथ का भी हो गया बच्चे, हम चलते हैं एटी फर्स्ट पे। ओके हाँ जी, लो मेरे भाइयों इसमें पूछा क्या गया, बोलता कि किसने रेकमेंड किया कि पब्लिक है हेल्थ एक्सपेंडिचर है या फिर यूनियन का हो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट का हो, पब्लिक की हेल्थ के ऊपर जो एक्सपेंडिचर है वो मिला के इंक्रीज करना चाहिए 2.5% ऑफ our GDP by the year 2025। ये किसने रेकमेंड किया था मेरे भाइयों? National commission on micro macro economics, parliamentary standing committee, fifteen finance commission या कस्तूरी रंगन कमेटी। क्या आंसर लगाया मेरे भाइयों? सो आंसर क्या है इसका बता दो फटाफट जिसको जिसने इसको किया है, और लाइक कर दो भाई सेशन को, क्या जाता है भाई लाइक करने में। राजेंद्र आया, राजेंद्र बोल रहा है बी, गलत हो गया मेरे भाई। Jayashree Sen is C, C is the correct option. Fifteen finance commission में ये बात बोली गई कि by the year 2025 public health expenditure, चाहे वो सेंटर करे चाहे स्टेट करे, दोनों मिला के हमारे जीडीपी का 2.5% होना चाहिए। So C is the correct option of the eighty first, है ना। एटी फर्स्ट का क्या आना था, C is the correct option. लो उसके बाद हम सीधी छलांग लगाते हैं बच्चे, सीधा पहुंचते हैं हम 115 क्वेश्चन पे। 115 नंबर क्वेश्चन पे देखते हैं क्या पूछा गया है वहां पे। हम्म, ओके भाई, main cause of ocean acidification पूछा गया, इसका क्या आंसर है? ओशियन एसिडिफिकेशन का मेन कारण क्या है मेरे भाइयों? कार्बन मोनोऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन सल्फाइड या फिर क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सिंपल क्वेश्चन था ये, सिंपल क्वेश्चन।
वेरी गुड बच्चे, आंसर क्या है? Carbon dioxide. Carbon dioxide is the correct option. Carbon dioxide is the correct option. 115 is the correct option. 115 का बच्चे कार्बन डाइऑक्साइड आंसर था, ठीक है जी। लो जी ए, शाबाश जी, वेरी गुड बच्चे, ये भी हमारा कंप्लीट होता है। अब चलते हैं हम 116th क्वेश्चन पे, जो कि बच्चे थोड़ा सा मैं आपको बोलूँगा कि थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, थोड़ा ध्यान से करने वाला क्वेश्चन था। देखते हैं कितने बच्चों ने इसको करेक्ट किया होगा। लो जी, so which of the following statements regarding ordinance making power of the governor. पहली बात तो पूछा हुआ है कि not correct. Ordinance making power है गवर्नर की, उसके कंटेक्स्ट में तीन स्टेटमेंट्स दी और पूछा कि नॉट करेक्ट क्या है। लो जी, पहली स्टेटमेंट पूछ रहे कि वो डिस्क्रिशनरी पावर है and does not entail the advice of the minister. लो मेरे भाइयों, ये जो स्टेटमेंट है ये गलत होगी, क्योंकि एक नॉन डिस्क्रिमिनेशनरी पावर है, इसके लिए जो मिनिस्ट्रीज की, कैबिनेट की एडवाइस तो लगती ही है, है ना जी, कैबिनेट की एडवाइस तो लगती है। पहली स्टेटमेंट तो गलत होगी, पहली स्टेटमेंट गलत होगी। मैं ये दो ऑप्शन काट दूँगा क्योंकि इसमें वन है ही नहीं, क्योंकि उन्होंने गलत पूछा है ना। सो ये ऑप्शन दो रह गए थे, one and two, one and two तो दोनों में कॉमन है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी जो हमारी जो है रॉन्ग ही है कि ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है गवर्नर की is confined to the subjects in the three list. नहीं मेरे भाई, गवर्नर वाली जो है वो कहाँ पे जाएगी? स्टेट लिस्ट में ओनली, है ना। जो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स हैं, जहाँ पे स्टेट सब्जेक्ट, स्टेट जहाँ पे लॉ बना सकती है, उसी सब्जेक्ट्स में ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो है इंटेल करती है गवर्नर की। तो सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है। और तीसरी स्टेटमेंट बच्चे क्या बोल रही थी? तीसरी स्टेटमेंट क्या बोलती? एक से इसके कंप्यूटर साइंस वो नहीं, ठीक है। लो जी, सो तीसरी स्टेटमेंट क्या बोल रही थी मेरे भाइयों कि विद रिगार्ड टू रेपग्नेंसी, यानी कि inconsistency, inconsistency with the union law, अगर, अगर यूनियन लॉ में कोई इनकंसिस्टेंसी है relating to the concurrent subject, the governor ordinance will prevail. अगर यूनियन ने कोई लॉ बनाया कॉन्करेंट सब्जेक्ट में, उसमें कोई इनकंसिस्टेंसी आई है और उसमें स्टेट सब्जेक्ट में नहीं, स्टेट, स्टेट ने भी लॉ बनाया, यूनियन में भी लॉ बनाया, कंकरेंट लिस्ट पे दोनों बना सकते हैं, उसमें कोई इनकंसिस्टेंसी है तो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर, ऑर्डिनेंस जो गवर्नर जो, अ, लॉन्च करेगा वो प्रिवेल करेगा अगर उसको प्रेसिडेंट ने ऑलरेडी उसको सर्टिफाई कर रखा है। बच्चे ये जो स्टेटमेंट है ये करेक्ट है। तो दोनों स्टेटमेंट जो रॉन्ग है one and two, one and two is the wrong, ठीक है जी। इसको ध्यान से समझना पड़ना था, फिर इसमें, अ, आना था। सर मैंने नॉट दिखाई नहीं। देखा रत्ना जी अवस्थी, ये बहुत सिंपल एक, अ, ह्यूमन एरर है बच्चे जो हम हमेशा ही कर पाते हैं। नॉट करेक्ट मैंने अपने सेशन में बथेरी बार बोला था कि भाई पहले देखा करो कि करेक्ट पूछा है कि नॉट करेक्ट। ओके जी, अरे यार नीरू कर दिया ना वही काम।
वहां पे तो जाके ऑलरेडी ऐसे ही होता है यार, वहां पे जाके तो बहुत आसानी से ये चीज़ हो जाती है कि आपसे करेक्ट पूछा कि नॉट करेक्ट पूछा, हम देखते नहीं है, है ना। सो सेशंस लगाया करो बच्चे, वहां पे प्रैक्टिस हम इसी वजह से करवाते हैं। लो मेरे भाइयों, सो यहाँ पे भी हो जाता है हमारा वन सिक्सटीएथ क्वेश्चन का ए ऑप्शन आना था। उसके बाद मेरे भाइयों one hundred seventeenth question curative petition पे आया, क्यूरेटिव पिटीशन पे आया बच्चे, ये भी काफी डीप क्वेश्चन पूछा गया है ना, लॉ स्टूडेंट वाले ही कर पाते थे, अगर सिंपल होता तो फिर कर लेते हैं ना। सो पहली स्टेटमेंट क्या थी मेरे भाइयों, पहली स्टेटमेंट थी it can be entertain by the Supreme Court of India only, और देखा गया है करेक्ट पूछा गया। सो ये तो स्टेटमेंट ठीक थी कि इसको एंटरटेन सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ही करेगी, ये स्टेटमेंट ठीक है मेरे भाइयों। वन हंड्रेड सेवनटीन था ना, इसका ऑप्शन आना था बच्चे वन एंड थ्री है ना। सो it can be entertain, अच्छा वो ही बात कर दी भाई, अगर ये ठीक है तो गलती होगी क्योंकि इसमें हाई कोर्ट का मेंशन हुआ है, सो ये तो गलती गलत है ना, सो ये तो गलत है, मैं ये ऑप्शन काट देता हूँ। लो जी, तीसरी statement, certification by a senior advocate is necessary to file a curative petition, ये स्टेटमेंट ठीक थी। किसी सीनियर एडवोकेट की सर्टिफिकेशन जो है जरूरी होती है अगर आपने क्यूरेटिव पिटीशन डालनी है। So one and three is the correct option. ते और अगर बहुत कम, अगर किसी ने लॉ लू भी किया हुआ है तब भी ये शायद उन्हें इतनी इंस्ट्रक्शंस ना पड़ी हों, है ना। सो इसको जो है हम छोड़ देते तो ज़्यादा अच्छा होता था, पर अगर किया है किसी ने, अगर उसने डी ऑप्शन लगाया तो ज़्यादा उसका जो है करेक्ट हो जाएगा, है ना जी। हाँ शाबाश, लो मेरे भाइयों, ठीक है जी। उसके बाद बच्चे हम आगे बढ़ते हैं, वन हंड्रेड एटीन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चे। ये भी थोड़ा सा है तो सिंपल था, क्वेश्चन सिंपल था, पर थोड़ा सा इन्होंने लेंथी करके डाला होता है, इसलिए बच्चे गलती खा सकते हैं इसमें। डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स बोलते हैं नोडल एजेंसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। अगर कंट्री की इकोनॉमिक पॉलिसी बनाने की बात हो या फिर उसको मॉनिटर करने की बात हो, जिसकी बियरिंग डोमेस्टिक और इंटरनेशनल एस्पेक्ट पर जाएगी इकोनॉमिक मैनेजमेंट में, बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट, बिल्कुल ठीक statement. Nodal agency form policies बनाने की, इकोनॉमिक पॉलिसी बनाने की बच्चे डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ही है। और अगर यूनियन बजट प्रिपेयर करना है या फिर वो यूटीज बिफोर द पार्लियामेंट, या फिर बजट प्रिपेयर करना है यूटीज का या फिर उन स्टेट्स का जिन पे प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है, तो कौन प्रिपेयर करेगा? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ही करेगा बच्चे। ये दोनों स्टेटमेंट ठीक थी, दोनों स्टेटमेंट ठीक थी और पूछा भी इन्होंने करेक्ट ही पूछा था कि करेक्ट बता दो, तो आंसर क्या आना था मेरे भाइयों? Both one and two, both one and two is the correct option. ठीक है, दोनों आना था। ओवरऑल पेपर का जो लेवल था बच्चे वो इजी ही मानेंगे अगर आपने पहला पेपर दिया था। एओ ईओ का एग्जाम तो बहुत ही मतलब कि थोड़ा सा वेग डाल दिया। गौरव सर ने बोला भी था कि अपने उसके बाद एनालिसिस में आपने वीडियो भी देखी होगी भाई, और डिसहर्टन मत हो, यही स्ट्रेटजी थी उनकी। बच्चे बथेरे जो हैं नहीं भी दिया होगा उन्होंने एग्जाम एपीएफसी का, पर वो गलती करके आए, पेपर आसान था। एओ एओ ईओ का एग्जाम ज़्यादा मुश्किल था, सो सिंपल था है ना। ये भी सही हो गया, शाबाश, बहुत बढ़िया।
लिखा है प्रेसिडेंट प्रेजेंट करता। लो भी आ जाओ मेरे भाइयों, 119 स्टेटमेंट पे आओ, 119 क्वेश्चन पे आओ मेरे भाइयों। ये भी जो है पंचायत म्युनिसिपैलिटी टॉपिक में कवर किया हुआ है बच्चे, डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी और मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी। जिन्होंने हमारा कोर्स वगैरह लगाया हुआ था, डिटेल में पॉलिटी करी हुई थी, उनको तो आराम से आ गया। डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी बोलते कि उसके एटलीस्ट फोर फिफ्थ मेंबर हैं, वो किसके द्वारा चूज किए जाएंगे? डिस्ट्रिक्ट लेवल पंचायत और म्युनिसिपैलिटी इसके इलेक्टेड मेंबर्स के द्वारा चूज किए जाएंगे और उनकी प्रोपोर्शन होगी in according to the urban to rural population of the district. ठीक स्टेटमेंट, ठीक स्टेटमेंट पहली। और दूसरी क्या स्टेटमेंट थी कि भाई म्युनिसिपैलिटी जो कमेटी है, मेट्रोपॉलिटन कमेटी है बच्चे, उसमें जो टू थर्ड मेंबर्स होंगे कमेटी के, उसको इलेक्ट किया जाएगा the members of the municipality chairperson of panchayat. ये भी ठीक स्टेटमेंट थी। मैं इसको बहुत डिटेल में नहीं पढ़ूंगा, हमारा जो है टाइम वेस्टेज हो जाएगा। इसके बाद में हम नेक्स्ट सेशन में बच्चे डिटेल्ड आपको बताएंगे चीजें। सो इसका आंसर क्या आना था? C is the correct option, C is the correct option. Alright जी, बिल्कुल ठीक जी। एपीएफसी इजी था। दस, आशीष सिंह जी बोले कि मेरे सेंटर पे सिर्फ दस परसेंट लोग प्रेजेंट थे। ठीक है जी, क्यों प्रेजेंट थे? नब्बे <laughs> नब्बे परसेंट क्यों नहीं आए? क्योंकि उनका ए ओ ई ओ उन्होंने अपना वहीं पे छोड़ दिया हथियार, है ना जी। सो अप डाउन आता रहता है बच्चे, आपने अपने हथियार नहीं छोड़ने होते हैं, जंग में रहना होता है। ठीक है जी, जो जंग में रहेगा वही जीतेगा, चांसेस उसके ही हैं जीतने के। जो भाग गया भाई उसने क्या जीतना। लो जी, उसके बाद बच्चे मैं इसको मानूंगा स्टैटिक जीके का ही पार्ट मान लो, है ना, करंट अफेयर मान लो। इसमें पूछा गया भाई बाईरैक के बारे में, biotechnology industry research assistant council के मेजर ऑब्जेक्टिव्स के बारे में पूछा गया। So without any time waste मैं आपको बता दूं इसका आंसर क्या आना था बच्चे। चार के चार के चार बच्चे इसके जो है मेजर ऑब्जेक्टिव्स हैं, चार के चार इसके मेजर ऑब्जेक्टिव्स हैं। इनोवेशन फॉस्टर करना, एंटरप्रेन्योरशिप फॉस्टर करना, affordable innovation in social key sectors, empower startups, young investigators, offer entrepreneur, इनको करना, चारों के चार ठीक थे। ये सर है
कंप्यूटर ही
तो ये क्या है फिर,
वो भी कंप्यूटर है, वो साइंस, ये साइंस है।
ये लिख भी देते हैं।
थोड़ी देर बाद।
हाँ ठीक है, ठीक है, कोई चक्कर नहीं सर, ठीक है जी। लो मेरे भाइयों, साइंस और कंप्यूटर की भी answerkey हमारे पास आ चुकी है, हमारे एक्सपर्ट्स ने सॉल्व कर दिया है। तो मैं आपके साथ शेयर करता हूं कंप्यूटर और साइंस के क्वेश्चंस, है ना जी, उसके भी हम answerkey फटाफट आपको बता देते हैं।
आ, मेरे में छः से चौबीस में से छः प्रेजेंट थे ना, देखो कितनी वेटेज कम होगी ना। सो, अगर आपने हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे थे तो ए ओ ई ओ एग्जाम के बाद अगर आपने फर्स्ट इंटरेक्शन सर से लगाई थी तो आपको शायद वहां पे मोटिवेशन मिल जाती, शायद आप पेपर देने आ जाते हैं ना। तो वैसे तो बच्चे बैठे हैं यहाँ पे सारे, उन वो ही बैठे हैं जिन्होंने पेपर दिया था। सो लेट्स मूव बच्चे, हम सीधा चलते हैं साइंस के क्वेश्चन जो सताईस, अट्ठाईस, उनतीस और इकतीस, चार क्वेश्चन जो साइंस के थे वो मैं आपके साथ आंसर की शेयर कर रहा हूं मेरे भाइयों। गौरव सर ने अभी आप अपने हाथ से सॉल्व करे हैं तो आपको पता लग जाएगा कि आंसर अब क्या है इसका। सताईस अट्ठाईस पहुंचे नहीं अभी हम, लो जी पहुंच के पहुंच के, लो जी सत्ताईस, लो जी ट्वेंटी सेवंथ क्वेश्चन क्या है मेरे भाइयों। Effluents of which of the following industries are considered to be the main cause for lowering the pH value of river water? बता दो क्या आंसर लगाया था। Alcohol distillery industries, plastic cup manufacturing industry, soap and detergent industry, lead battery manufacturing industries. pH, river water के पीएच लेवल को लोअर करने का मेन कॉज, मेन इंडस्ट्री कौन सी है भाई, वो बताना था। पीएच लेवल जिसे गिरता है, इसका बच्चे आंसर आना था alcohol distillery industries. A is the correct option, A is the correct option, D नहीं था। स्किप किया था, स्किप करना भी बच्चे एक तरह का अटेम्प्ट करना ही होता है। एज कंपेयर टू आप गलत क्वेश्चन जो है उसको करो, नेगेटिव मार्किंग करवाओ। अगर आप स्किप कर रहे हो, आपको चीज नहीं आती तो समझ लो कि आपने क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट ही किया क्योंकि हमने नंबर बचा लिए है ना। कोई बात नहीं रश्मिता जी, प्रधान जी, कई बार क्वेश्चन गलत भी हो जाते हैं। सो एट ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। Which one of the following is not a soap? क्या साबुन नहीं है? <laughs> Not a soap. Sodium stearate, sodium palmate, sodium benzoate या फिर सोडियम ओलिएट। क्या सोप नहीं है मेरे भाइयों? इसका आंसर क्या है बच्चे? Sodium benzoate. C is the correct option. ठीक है जी, उसके ऊपर बाद आते हैं बच्चे ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन पे। Human eyeball, human eyeball is composed of three layers. Human eyeball जो है बच्चे composed of three layers. The correct sequence of the layers from exterior to interior. बाहर से अंदर तरफ की आते हुए आपको सीक्वेंस में बताना है कि आई बॉल में क्या है सीन। ठीक है जी, sclera, choroid, retina, cornea, choroid या फिर रेटिना, आपको ये बताना है। आ जाओ, आ जाओ सर, अभी लग जाएगा वैसे टाइम थोड़ा सा। कंप्यूटर एक दो तीन चार पाँच दस क्वेश्चन कंप्यूटर के हैं बस, इसके बाद हाँ पाँच मिनट बस इतने। लो जी ट्वेंटी नाइन्थ का क्वेश्चन क्या था बच्चे? सीक्वेंस बताना था, स्किप कर दिया। वेरी गुड बच्चे, स्किप करना भी एक अच्छी कला होती है। और लाइक कर दो मेरे भाइयों, तीन सौ बच्चा, तीन सौ, साढ़े तीन सौ बच्चा बैठा है और लाइक तो कर दो यार। सिक्सटी टू बच्चे बैठे हैं, हम भी सुबह से आपकी तरह पेपर के ही सराउंडिंग घूम रहे हैं आपके जैसे, है ना। सो लाइक कर दो मेरे भाइयों। सो क्या आंसर लगाया मेरे भाइयों? सी लगा रहे हैं ज्यादातर बच्चे ट्वेंटी नाइन का। सी है कि ए है?
A is the correct option, A is the correct option. Correct sequence from exterior to interior, बाहर से अंदर की तरफ आना था बच्चे। So A is the Slaria chloride and retina is the correct option, ठीक है। सो ये आना था 29 का ए। ओके जी, उसके बाद बच्चे हम चलते हैं थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन पे। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे भाइयों। क्या पूछा गया है? The pillar like structure which hangs vertically downwards from the aerial branches found in banyan tree are known as. Banyan tree में बच्चे वर्टिकली डाउनवर्ड्स जो हैंग कर रही होती है पिलर लाइक स्ट्रक्चर बच्चे, उसको हम क्या बोलते हैं? Tap roots, climbing roots, fibrous root या फिर प्रॉप रूट्स। आपको बताना है, आपको बताना है मेरे भाइयों इसका आंसर। थर्टी फर्स्ट का आंसर क्या था मेरे भाइयों, बता दो फटाफट। Prop roots and prop roots is the correct option, prop roots is the correct option. 31 का बच्चे डी आंसर आना था ना। लो मेरे भाइयों, ये साइंस के क्वेश्चन थे 1 2 3 4। Let's move to the, let's move to the computer part. Twenty second question था जो पहला कंप्यूटर के ऊपर पूछा गया। ओके, आईपी एड्रेस के बारे में क्वेश्चन पूछा गया। Which one of the following is not correct IP address. IP address correct कौन सा नहीं है इन चारों ऑप्शन में से आपको वो बताना था। क्या ऑप्शन, कौन सा आंसर लगाया है मेरे भाइयों आपने इसका? ट्वेंटी सेकेंड है ना, ट्वेंटी सेकेंड क्या आंसर लगाया बच्चे फटाफट बता दो। ए, ए नॉट करेक्ट पूछा है, not a correct IP address and the answer is बच्चे B. B is the correct option. मैं इसकी टेक्निकल उसमें नहीं जाऊंगा, ठीक है जी, सीधा आपको आंसर बताएंगे, दीक्षांत सर ने बना के भेजे हमें, ठीक है जी। ट्वेंटी सेकंड का क्या था बच्चे? B is the correct option. Low ji twenty third question की बात करूं मेरे भाई, in mesh topology, in mesh topology if we have 6 computers how many links must be there? Mesh topology में अगर आपके पास 6 कंप्यूटर्स हैं तो कितने लिंक्स उसके लिए जनरेट होंगे आपको बताना है इसका आंसर। ओके, ट्वेंटी थर्ड का बच्चे आंसर है D, 15 links are there. 15 links जो है, अ, क्रिएट करने पड़ेंगे 6 कंप्यूटर्स के लिए। दोनों पेपर में वो नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड, हाँ जी वो तो है ही है ना। सो 15 is the correct option. Twenty fourth option, the binary equivalent of the octal number 473 is, इसका बाइनरी इक्विवेलेंट क्या होगा भाई नंबर 473 का? तो आपको बताना है मेरे भाइयों। 24 का है जी अपना A, A is the correct option, A is the correct option. उसके बाद बच्चे हम ट्वेंटी फिफ्थ की बात करते हैं। Uh, which one among the following commands is used to check the error status of hard disk drive? Error status को चेक करने के लिए हार्ड डिस्क ड्राइव के लिए बच्चे कौन सी कमांड जो है यूज होगी आपको ये बताना है। 25 का आंसर क्या था बच्चे? C H K D S K. This is the correct answer, C is the correct answer twenty fifth का। सो याद रखिएगा। वेरी गुड बच्चे कौशल जी, अगर आप स्किप कर दिया, अगर नहीं आता तो नहीं आता ना भाई, पंगे लेने से क्या फर्क पड़ेगा ना। लो जी 25 का सी आंसर था। Let's move to the twenty sixth question.
ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? Which one among the following registers contains the address of the next location in the memory to be accessed? इसका क्या आंसर लगाया बच्चे 26 का? इसका आंसर है M A R. M A R B is the correct option of this computer question. So let's move next to the one, straight to the 107th question, जो कि फिर कंप्यूटर की ही बात करता है, उसके ऊपर बात करते हैं जी फटाफट। लो जी, इसके बाद दीपक सर वेट कर रहे हैं कि हम मैं भी आऊं और बताऊं आपको क्वेश्चंस, उन, उनकी बारी आएगी अब। लो मेरे भाइयों, बात करते हैं one zero seventh, one zero seventh. Okay बच्चे, which of the following is not a top down language? Top down language इसमें से कौन नहीं है? सी, फोर्ट्रान, जावा या फिर पास्कल। क्या टॉप डाउन लैंग्वेज नहीं है मेरे भाइयों? वन हंड्रेड सेवंथ क्वेश्चन का क्या आंसर लगाया? ये सही था, वेरी गुड, शाबाश। वन हंड्रेड सेवंथ का आंसर क्या था बच्चे? Answer is Java. Top down language क्या नहीं है तो Java is the correct option, Java is the correct option. Alright, Java, Mukul Saxena ने आंसर सही लगाया इसका, है ना, वेरी गुड जी। 108 क्वेश्चन नंबर की बात करें, which one of the following attribute is required for internal linking in HTML? HTML में कौन सा एट्रीब्यूट रिक्वायर्ड है फॉर इंटरनल लिंकिंग, तो आपको बताना है इसका आंसर। शाबाश, बॉडी लिंक बच्चे, इसका आंसर आना था 108 का C, body. Body is the correct option. Alright, body is the correct option. लो जी, उसके बाद बच्चे हम आगे बढ़ते हैं। Very good Prabhat Ranjan, Chandni Wazir and Manish Bhandari ji, आपका बिल्कुल ठीक है, लाखन का भी ठीक है, राकेश का भी ठीक है। 109th क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। Which one of the following types of operating systems is designed to respond to an event within a predetermined time? क्या आंसर आना था 109th का बच्चे? And the answer is real time. B is the correct option. B is the correct option. Let's move to the next question, 110th question. Here we go, here it is. Low ji, what is the decimal equivalent to the hexadecimal number 5A6D? इसका क्या आंसर लगाया था भाई? डेसिमल इक्विवेलेंट क्या है हेक्साडेसिमल नंबर का 5A6D का, बता दो जी। माँ ने जान के स्टडी कर दिया, मैंने जान के स्किप कर दिया। वेरी गुड, अगर नहीं आता तो आज बस सर लास्ट क्वेश्चन। अब वन टेंथ का आंसर क्या था बच्चे? A is the correct option, 23149। Alright, so उसके बाद बच्चे वन हंड्रेड थर्टींथ क्वेश्चन की बात करूं, here it is.
ये तो सर मैथ का हो गया ना, एक सौ तेरह क्वेश्चन। हाँ चलो बच्चे ये ठीक है। सो अब दीपक सर आ रहे हैं, वो अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स को लेंगे। आ जाओ सर। और बच्चे सेशन को लाइक कर देना और सब्सक्राइब करना अगर कोई नया बच्चा देख रहा है ना। लो सर, बस आपको कुछ नहीं चाहिए ना। <laughs> Thank you students.
All right, very good evening and I hope सभी ने पेपर बहुत अच्छे से दिया होगा। एंड uh, जो डिस्कशन अब हम करने जा रहे हैं, don't be afraid of that, आपका पेपर अच्छा ही हुआ है। The paper was comparatively easy in comparison to your EO AO। अगर उससे कंपेयर करें तो माय ऑब्जर्वेशन इज कि ये उस पेपर से इजी है। Now what is the logic behind it, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे कि क्यों ईओ एओ को डिफिकल्ट और एपीएफसी को इजी रखा गया है। सो, उसके बारे में हम फिर बात करेंगे, but let's see the discussion of respect to industrialisation, labour law and social security, इस एस्पेक्ट पे बात करेंगे। एंड uh, uh, सभी क्वेश्चन फटाफट से मैच कर लेना। एंड uh, इससे आपको बेनिफिट ये होगा that is today itself you will be able to know कि कितना आप स्कोर कर पा रहे हो, और एंड में मुझे बताना कि कितना आपका स्कोर बना है, so that we can see कि कट ऑफ की एक्सपेक्टेड कितनी जा सकती है। ठीक है, तो we will start with the very first question. Now इस सीक्वेंस में अगर चलें इस पेपर के, so we can start with question number 37। 37 से शुरू करेंगे। क्वेश्चन नंबर 37 जो है वो आपका वहां से हमारे जो इंडस्ट्रियलाइजेशन लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट से क्वेश्चन जो है वो शुरू हो जाते हैं। सो नाउ पहला ही क्वेश्चन, जैसे हमने ईओएओ के पेपर में भी देखा आफ्टरनून में कि आपको जो क्वेश्चन आया वहां पे एक क्वेश्चन आपको थोड़ा कैलकुलेशन करने के लिए कह रहा है। तो ये आपका जो क्वेश्चन है that is from the your bonus act, payment of bonus act 1965 से क्वेश्चन है। और क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि भाई एक वर्कर है जिसकी फिक्स सैलरी जो है वो 9000 है, 9000 की फिक्स सैलरी है, और वो बोल रहे हैं कि इसको 10% का जो है वो मिल जाता है क्या, बोनस। तो 10% का बोनस है इसका। नाउ इसको हमने कैलकुलेट करना है on the monthly basis. Monthly basis पे हम कैलकुलेट करेंगे so we will eventually get 900 rupees, और हमें इसी को ही ईयरली बेसिस पे इंटू कर देना, तो उसको हम 12 से इंटू करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो 10,800 आएगा और डी इसका आंसर बन जाएगा। तो D is the answer for this question number 37। ठीक है, क्लियर है ना? कुछ भी अगर यहाँ पे कंफ्यूजन होगा तो मुझे बता देना। ओके, तो I will try to sort it. Akash का क्वेश्चन बिल्कुल ठीक हुआ, दैट्स वेरी नाइस। सो आगे बढ़ेंगे and it's a easy question, otherwise it's a easy question. अगर आपने एक लाइन भी पढ़ी है, जैसे देखो payment of compensate, payment of bonus act है, अगर उसमें आपने कैलकुलेशन ही नहीं पढ़ी तो फिर आपने क्या पढ़ा। तो ये एक बेसिक क्वेश्चन है जो आपसे पूछा गया है। सो आई होप सभी ने इसको क्लियर किया होगा। नाउ इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 38 पर। Question number 38 it talks about the industrial dispute act. Now industrial dispute act से क्वेश्चन है और यहाँ पे पूछा क्या गया कि जो प्रोसेस है ऑफ कॉन्सिलिएशन, जो कॉन्सिलिएशन का प्रोसेस है उसका आप कंक्लूजन कब मानते हैं, वो कंक्लूड कब होता है, इनमें से कौन सा वो कंक्लूजन नहीं है, इनमें से किसको हम वो कंक्लूजन नहीं मानेंगे। बेसिकली ये क्वेश्चन पूछा गया है। So it is it is concluded on the date when the settlement, जब settlement of memorandum of understanding या मेमोरेंडम ऑफ सेटलमेंट जब है साइन हो जाएगा तो कॉन्सिलिएशन का जो प्रोसीडिंग है उस लेवल पे हम बोलेंगे कि भाई डिस्प्यूट जो है रिजॉल्व हो गया। तो ए इसका आंसर नहीं हो सकता बिकॉज हमसे नोट नॉट पूछा गया है। नाउ नेक्स्ट आते हैं, so it conclude when the date when and and the failure, तो फेलियर हो गया है और मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है नहीं साइन हो पाया है। और नाउ यहाँ पे the simple wording is it is concluded on the date. Now यहाँ पे जब हम बात करेंगे तो यहाँ पे भी एज सच इसको ऑप्शन को होल्ड करते हैं, आगे डिस्कस करते हैं। Now it is concluded on the date when the report of the conciliation officer received by the appropriate government of no settlement. Now दोनों ही स्टेटमेंट जो है एक दूसरे एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अगर आप लगाओगे तो देखो पहला आपका डिस्प्यूट जो है रिजॉल्व नहीं हुआ, दूसरा आपने रिपोर्ट जो है वो सबमिट कर दी टू द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। तो इन्हीं दोनों ऑप्शन से अगर आप कंपेयर कर लेंगे तो ये आपका एंड स्टेज नहीं हो सकता, बिकॉज वी कैन सी इसके बाद एक रिपोर्ट देने की स्टेज भी है। सो, यहीं से आप अगर आप कंपेयर कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, इसका आंसर जो है वो बी रहेगा। नाउ अगर मैं डी स्टेटमेंट भी पढ़ लूं तो here you do not have the the conclusion की बात हो रही है एंड इट टॉक्स अबाउट कि reference to the appropriate government to the labour code, कि ये लेबर कोड तक केस चला गया है, तो मतलब कॉन्सिलिएशन का कुछ काम इसमें नहीं रहेगा, अब लेबर कोड जो है वो देखेगी। तो मतलब ए स्टेटमेंट, सी स्टेटमेंट और डी स्टेटमेंट ठीक है, हमसे इनकरेक्ट पूछा है तो आंसर जो है आपका बी हो जाएगा। नाउ क्वेश्चन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Now next question is all about question number 40 and now यहां पे क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है दैट इज प्रोहिबिशन। यहां पे है India, constitution of India prohibits what child labour in the hazardous occupation. Now child labour को प्रोहिबिट करने के लिए हजार्डियस ऑक्यूपेशन में कॉन्स्टिट्यूशन में कहां पे प्रोविजन दिया गया है। नाउ जब इसकी बात आएगी प्रोविजन कहां पे दिया गया है तो यहां पे मैं आपको वैसे आपका पॉलिटी का भी पार्ट है, पॉलिटी में भी कवर अप कर सकते हैं या यहां पर भी हम इसकी बात कर सकते हैं। तो this is all about article 24। तो क्वेश्चन 40 का कुछ एक्सप्लेनेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, it is easy question article 40। और बहुत अच्छी बात है कि कई सारे क्वेश्चन हमारे की कॉन्सेप्ट सीरीज से आ गए हैं और प्लस क्लास में तो हमने कवर अप किए हैं। एंड एक दो क्वेश्चन जैसे आपका कॉन्ट्रैक्ट वर्कर के क्वेश्चन ये आपके हैंडआउट से भी है because we had covered it through the handout itself. Now इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो है 46 क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। नाउ 46 क्वेश्चन पे जब आएंगे हम तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है हमारे हमसे ईपीएफओ के कॉन्टेक्स्ट में पूछ रहा है। नाउ ईपी तो यहाँ पे it is also it is talking about the time limit prescribed for the provision of the Employees Compensation Act 1923. Now uh, Employees Compensation Act से क्वेश्चन है और ये पूछ रहा है कि टाइम टाइम कितना प्रिस्क्राइब्ड है फॉर द पर्पस ऑफ कि कमिश्नर जो है वो डिस्पोज ऑफ कर कर देता है आपका कंपनसेशन का मैटर। तो उसके बाद जब कंपनसेशन के मैटर के लिए केस आया तो वो कितने टाइम पीरियड में इसको डिस्पोज ऑफ करता है, तो उसको तीन महीने का टाइम लगता है। तीन महीने के अंदर अंदर इसको जो जो इशू है या जो कंपनसेशन है उसको डिस्पोज ऑफ करनी होती है और उसका जो डिसीजन है वो एम्प्लॉय को इंटीमेट अकॉर्डिंगली वो कर देता है। तो 46 का आंसर है डी। एंड 47 पर आते हैं इसके बाद question number 47। Now question number 47, Now this question talks about कि minimum number of employees, uh, implied by an establishment functioning with the, without the aid of power, without the aid of power का क्वेश्चन है और कोऑपरेटिव सोसाइटी में वो रजिस्टर्ड है, मतलब ऐसा एस्टेब्लिशमेंट, uh, की यहाँ पे बात है जो कि, uh, जहाँ पर, uh, एड ऑफ पावर से वो चल रहा है, दूसरा वो सो, uh, सो, uh, uh, कॉम-, और कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट्स में जो है वो रजिस्टर भी है। एंड इसके बाद हमसे पूछ रहे हैं कि यहाँ पे अगर आप miscellaneous, uh, employees provident fund and miscellaneous act जो है 1952 लगाएँगे तो नंबर ऑफ वर्कर का क्राइटेरिया कितना होगा। बहुत अच्छी बात है, आप लोग अभी भी आंसर दे रहे हो, तो अभी अभी एग्जाम से निकलने के बाद भी आंसर देने की जो चाहत है वो नहीं गई है, तो बहुत अच्छी बात है ये, ये इट शोज कि आप कितना sincere with respect your preparation. So answer is A here, 50 इसका आंसर है and many of the students has given the very correct answer, that's very good. इसके बाद क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन इसके बाद जो है 48 क्वेश्चन भी जो है आपका industrial relations labourlaw से ही है। Now let's see this question. Now it talks about the dis-, disablement के कॉन्टेक्स्ट में है और ये हमसे पूछ रहा है employ state insurance act. Now मैंने पहले ही बोला था आपको कि जो E O, EPFO और E C, E, अ, ESIC जो एक्ट है ये बड़े इंपॉर्टेंट एक्ट है और हमने सुबह, अ, सुबह के पेपर में भी देखा, EOA के पेपर में और अभी के पेपर में हम देख रहे हैं कि तीन, अ, चार क्वेश्चन जो है आपके इसी, अ, इन्हीं दोनों साइड से आए हैं, तो अराउंड 20 क्वेश्चन आपके दोनों ही पेपर में हम देख रहे हैं from this, uh, industrial relations labour law and social security. Question क्या है? Any question related to the disablement shall be determined by which of the following. Now disablement का जो क्वेश्चन है और सिमिलर क्वेश्चन जो है मॉर्निंग में भी था, जहाँ पर आप, वे, अ, जो एज का डिस्प्यूट है एडोलेसेंट का फैक्ट्रीज एक्ट में, उसे कैसे डिसाइड करते हैं। मैं सुबह, सुबह भी बताया या आपको आफ्टरनून में भी बताया कि कैसे डिसाइड करना है इसको। देखो जब आपके पास ऑलरेडी यहाँ पर you have a option that like medical board, तो आपका ये आंसर होना चाहिए, बिकॉज कोई भी एक इंश्योरेंस, अ, अ, इंश्योरेंस मेडिकल प्रैक्टिशनर ये नहीं बता सकता, और साथ ही साथ सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर का ये रोल ही नहीं है, और ट्रिब्यूनल तो बहुत बाद में आता है। सो इसका आंसर जो है वो सी है 48 का। नाउ इसके बाद क्वेश्चन नंबर 49, it is also associated with the our topic. Now what is the amount of the compensation that is paid, uh, to an employee who is totally permanently disabled? Now, total permanent disability का क्वेश्चन है और फिर से, uh, एम्प्लॉइज कंपनसेशन एक्ट का ये क्वेश्चन है। नाउ हमें हिंट देने के लिए उन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि भाई सैलरी जो है, uh, 22,500 है, लेकिन ये हिंट से ज्यादा आपको कंफ्यूज करने का एक तरीका है, ठीक है, आपको कंफ्यूज करने का एक तरीका है, बिकॉज अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि जो कंपनसेशन आपका यहाँ पे बनेगा that, that can not exceed, uh, to this extent, यहाँ तक वो एक्सीड, एक्सटेंड कर ही नहीं सकता है, इतना कंपनसेशन उसमें अलाउड ही नहीं है। तो यहाँ पे जो हमारी कैलकुलेशन बनेगी that will be around, uh, seven lakh, uh, seven lakh के आसपास हमारी जो है कैलकुलेशन यहाँ पे बनती है, ठीक है। नाउ इसके बाद आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर, uh, 49 के आसपास, नेक्स्ट क्वेश्चन।
Now this question talks about, uh, question number 50, ये बात कर रहा है सेंट्रल, uh, सेंट्रल गवर्नमेंट, uh, के कॉन्टेक्स्ट में। नाउ ये क्वेश्चन मुझे अभी थोड़ा सा इसको डिटेल में देखना पड़ेगा बिकॉज यहाँ पर क्या है कि प्रोविजन जो है वेरी कर रहे हैं and we need to check it. तो मैं इसको अभी के लिए स्किप कर रहा हूँ, बट आपको answerkey में इसका आंस-, uh, डिटेल्ड आंसर मैं वहां पे डिस्कस कर दूंगा एक्सप्लेनेशन के साथ भी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा, uh, क्वेश्चन का जो फ्रेमिंग है वहां पे मुझे डाउट है, तो उसका आंसर मैं अभी आपको नहीं दे रहा हूँ। एंड इसका क्वेश्चन नंबर 51 पे आते हैं। Question number 51, it talks about the, uh, chronological order. Basically ये हिस्टोरिकल एवोल्यूशन से ये क्वेश्चन आपको, uh, रहेगा। नाउ इसमें बड़ा, uh, इजी सा जो आंसर मैं ऑप्शन में आपको बताऊं तो वो तो ये है कि आपका जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है with respect to trade unions वो यहां से शुरू होगा, है ना। सो अब हम एलिमिनेशन तरीके से अगर मैं इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करूं, so, uh, we can eliminate two of the options here, कि मैं इनको तो बाहर ही निकाल दूंगा बिकॉज मुझे सेकंड से स्टार्ट करना है, तो ये सी और डी तो चले गए। नाउ अब इसके पास मेरे पास, uh, फर्स्ट भी अपने आप लाइन अप हो गया है। सो, अब मुझे देखना है कि थर्ड पे कौन आएगा, इनमें से थर्ड पे कौन आ सकता है। नाउ इसमें अगर मैं इसको थर्ड को भी छोड़ दूं तो मैं सिर्फ यहां पे अगर फोकस करूं, that is with respect to Bharatiya Mazdoor Sangh. Now Bharatiya Mazdoor Sangh मैंने, मैंने आपको बताया था कि ये इंडिपेंडेंस के बाद ही आपका जो है, अ, इसका फंक्शनिंग शुरू हो जाएगा, so it can not be so late. And यहां पे जो हमारा आंसर रहेगा, अ, सिर्फ इसी एलिमिनेशन से मैं कर रहा हूं, इसके आगे पीछे मैं कहीं नहीं जा रहा हूं, और इसी से अगर मैं कर दूं तो हमारा आंसर जो है उसका ए आ जाएगा। बिकॉज यहां पे एक और चीज मैं बता दूं कि आपको जो लास्ट में आपको रखना पड़ेगा वो आपको, अ, सेवा, सेवा एसोसिएशन रखनी पड़ेगी, बिकॉज ये 1976 में जाके बनती है, ठीक है। तो ये सबसे रिसेंट है और सब, सबसे लास्ट में होनी चाहिए थी, हमने नीचे के दो एलिमिनेट कर दिए। नाउ मैं दूसरा एलिमिनेशन यहाँ पे यूज कर रहा हूँ कि लास्ट में कहां पर हमारे पास कौन सा ऑप्शन है, ठीक है। So this is, this is, uh, what we have, ठीक है जी। सर आप, uh, कंफ्यूज हो क्या? नहीं नहीं, यहाँ पे कंफ्यूजन की बात नहीं है, क्वेश्चन मैंने जानबूझ के छोड़ा है अभी के लिए, so that we can, uh, come it, uh, to the, uh, after this, ठीक है। नाउ इसके बाद अब क्वेश्चन नेक्स्ट पर आते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट जो है हमारा that is question number 52, and, uh, 52 question जो है it talks about your, uh, international labour, uh, organisation में जो इंडिया ने रेक्टिफाई कर रखी है। Uh, जस्ट अ सेकेंड, क्वेश्चन हमसे जो पूछा है यहाँ पर वो है कि इंडिया ने आईएलओ के कौन से कन्वेंशन जो है वो रेक्टिफाई, अ, किए हैं, और यहाँ पे क्वेश्चन हमसे नॉट रेक्टिफाइड का है, ठीक है। तो नॉट रेक्टिफाइड में देखो बड़ा सिंपल सा अगर मैं तुमको आंसर दे दूं उसमें, तो हमारा एक कंसर्न है with respect to this part, जो ये फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, बिकॉज जिस लेवल पे जाके ये फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन की बात करें वो इंडिया कहता है कि भाई it is our, our political domain, इसमें आपको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, या फिर we can not rectify this, uh, particular convention for the reason. So ये आपका आंसर है। मैं इसमें आपको और भी जो है लिस्ट दूंगा, वो आपको ऑलरेडी नोट्स में और क्लास में भी उन्होंने डिस्कस किया हुआ है। सो 52 का जो आंसर है आपका वो सी रहेगा। नाउ इसके बाद क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 पर जब हम बात करेंगे, so here we have the question.
हाँ, अब ये जो 53 क्वेश्चन है ये आपसे ट्रेड यूनियन की रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग बात कर रहा है। नाउ एक बात मैं यहाँ पे शुरू करने से पहले बता दूं कि 7 मेंबर्स आपको रिक्वायर्ड होते हैं for, uh, for signing the application. आपको जब साइनिंग आप, uh, जब रजिस्ट्रार जनरल के पास आप लेके जाएंगे तो वहां पे साइन करने के लिए 7 लोग चाहिए, बट उस लिस्ट में आपको जो मेंबर का लिस्ट चाहिए उसमें है आइदर 10% और 100, विच एवर इज लेस। तो 100 से कम वाले को हम इसमें नहीं ले सकते because 100 is the less. So हम देखेंगे कि कहाँ पे 100 से ऊपर है, तो यहाँ पे हमारा जो क्राइटेरिया है वो है 1100 वर्कर का। 1100 का 10% निकालोगे तो 110 आएगा, तो या तो 110 हो या फिर 100 हो, ये हमारा, अ, ऑप्शन रहेगा। सो इन दैट मैनर हमारे पास सिर्फ ई जो है वो एक ऐसी एसोसिएशन आएगी जहां पर 80 है। So in that way we can, uh, simply give the answer to this question is, uh, B हमारा इसका आंसर हो जाएगा, बिकॉज इसमें ए बी सी डी है और ई नहीं है। So B will be the correct answer, इसका बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको पहले की डिस्कशन जो है बिल्कुल याद होगी, ठीक है। ओके, इसके बाद आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 53 हो गया एंड इसके बाद we have question नंबर 54। 54 पर आएंगे तो 54 talks about the registration of the trade union again. Now यहां पे मैं बता दूं कि ये ऑप्शनल होता है, इसमें कोई कंपल्शन नहीं है for the registration purpose. That is, अगर आप रजिस्टर कर लेंगे तो आपको बेनिफिट होगा, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंतर्गत जो बेनिफिट्स मिलते हैं वो आपको मिल जाएंगे, अगर नहीं करेंगे तो एज सच, uh, कंपल्सरी भी नहीं है। नाउ क्वेश्चन इसके बाद हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 54 हो गया हमारा, 55। Now, uh, resort to, resort to strike. अब ये रिजॉर्ट टू स्ट्राइक वाला जो राइट है ना, आपको राइट टू, uh, एक्सप्रेशन है, बट वो फंडामेंटल राइट आर्टिकल 19 में आता है, but the right to strike is not a constitution right, it is all about the statutory right. ये राइट आपको दिया है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट ने, ठीक है, ये इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट से मिला है, तो ये आपका स्टैट्यूटरी राइट होगा। सो 55 का जो है, 55 का जो आंसर रहेगा दैट विल बी 55 का आंसर जो है वो हमारा बी रहेगा। नाउ इसके बाद आगे चलते हैं 61 क्वेश्चन पे। 61 जो हमारा क्वेश्चन है that is again with respect to constitution of India, article 43 की बात कर रहा है, और इसका मैं आंसर की बात करूं तो ये आपका लिविंग वेजेस के कॉन्टेक्स्ट में डायरेक्टली बात करता है, बाकियों के बारे में इनडायरेक्टली बात करेगा, लेकिन लिविंग वेजेस के बारे में डायरेक्टली बात है, तो इसका आंसर ए रहेगा। देन इसके बाद क्वेश्चन नंबर 89 जो है वो है हमारे इंडस्ट्रियल रिलेशन से रिलेटेड, उस पर आते हैं 89 पर। 89, 89, हाँ जी। और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कोई स्टूडेंट है जो जल्दबाजी में है, पेपर दे लिया, अब तुमने क्या करना है, पेपर दे लिया तो आप समझ लो कि कहाँ पे गलती हुई या कहाँ पे गलत ठीक कर सकते थे, वो जानना है। पेपर तो दे दिया, अब मेरी डिस्कशन से there is no going to be any difference in your marks, वहां तो कर दिया, लेकिन फ्यूचर में तुम्हें बेनिफिट मिल जाए इसके लिए डिस्कशन है और आंसर भी साथ में दूंगा। तो इतनी जल्दबाजी का किस बात की कर रहे हो आप लोग यहाँ पे, ठीक है। तो आंसर सुनिए, अब एट, क्वेश्चन नंबर 89 पर आ जाते हैं। Now it talks about the third, uh, third schedule of the factories act. So अब यहाँ पे जो आपका थर्ड शेड्यूल में सिंपल जो आपको जानकारी पूछी, लिस्ट दी गई है वो नोटिफाइएबल डिजीजेस की जानकारी है, तो 89 का आपका सी हो जाएगा। एंड इसके बाद वी हैव 90 क्वेश्चन। 90th में आपसे जो माइनिंग एक्ट के कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन पूछा गया है, it's, it can be set to be a very detailed and technical question, but इसका answer directly because factual question है, तो इसमें 3 डेज है, 3 डेज का आपको नोटिस देना है अगर आप इंस्पेक्शन के लिए, सर्वे के लिए जाना चाह रहे हैं टू द, um, premises और द माइन, ठीक है, वहां पे अगर जाना चाह रहे हैं। इसका लास्ट क्वेश्चन हमारा 91, 91 क्वेश्चन जो है it talks about, uh, the, uh, payment of wages का क्वेश्चन है, और यहाँ पे दे आर आस्किंग कि रिकॉर्ड कितने टाइम तक के लिए मेंटेन करना पड़ता है, लास्ट एंट्री जो है मतलब कितना रिसेंट वो रिकॉर्ड आपका मेंटेन आपको रखना पड़ेगा, तो इसका आंसर जो है वो 3 इयर्स का है, तो D is the correct answer. So all these are the question with respect to industrialisation, labour law. ये, uh, ये बहुत ही, uh, in comparison to, uh, the other paper it was quite easy, ठीक है। तो this is all, uh, from, uh, the this aspect, ठीक है, इस एस्पेक्ट से हमारे इतने ही क्वेश्चन रहेंगे uh, with respect to industrialization, labor law. Uh, let's, uh, let's wait for the next faculty to come in and, uh, take the discussion further.
Okay, hello everyone. तो अभी हम डिस्कस करेंगे जो हमारे हिस्ट्री के क्वेश्चन है वो, वो और उसके साथ साथ हम या बिल्कुल, अ, जो हमारी मैथमेटिक्स हो गया और साथ साथ रीजनिंग का जो एक क्वेश्चन आया था वो दोनों ही डिस्कस कर लेंगे साथ के साथ, ठीक है। चलिए हिस्ट्री से शुरुआत करते हैं, जो हमारा मतलब फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन से शुरुआत हो जाती है। हाँ जी, फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या है। ओके एवरीवन, चलो ठीक है। फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें हमारे पास, which among the following observation pertaining to works of nineteen twentieth century archaeologist is not correct. कौन सा पूछा उसने? नॉट करेक्ट पूछा है। तो इसमें राइट आंसर की बात करें हमारे पास क्या है, option A is the right answer. Alexander Cunningham is the first director general of the Archaeological Survey of India was to was of the view that history of India began with the origin of Indus Valley Civilization. तो ये जो आपकी स्टेटमेंट है, ये आपकी स्टेटमेंट क्या है, नॉट करेक्ट है, मतलब रॉन्ग है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है। Which one of the following was an important contribution factor in, in the rise of Magadha as the most powerful Mahajanapada between 6th and 4th centuries BCE? इन दोनों के बीच में उन्होंने पूछा है, दो सेंचुरी के बारे में पूछा है। तो राइट आंसर की बात करें, फोर्टी सेकंड की बात करें, हमारे पास राइट आंसर क्या है, option C, and archaeological, sorry agriculturally productive region था, जिसकी वजह से तो ये सारे के सारे विवाद हो रहे थे। ओके, जो पावरफुल फैक्टर माना गया था। हाँ जी, क्वेश्चन देखो, which among the following, which of the following statement about Kailasa, Kailasanatha temple जो कहां पर है at Ellora is not correct. कौन सी स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट नहीं है? फोर्टी थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो राइट आंसर हमारे पास कौन सा आ जाएगा, the superstructure of the temple corresponds to Nagara style. कौन सा? नागारा स्टाइल से नहीं बना हुआ, बिल्कुल जी बिल्कुल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन है। फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन जो हमारा पढ़ रहा है, which one of the following statement is about ancient Indian pottery is correct. कौन सी करेक्ट के बारे में पूछा है? अभी तक देखो मैक्सिमम क्वेश्चन आपने देखे होंगे नॉट करेक्ट कहीं ना कहीं आपको आ गया, लेकिन यहां पर सिर्फ और सिर्फ करेक्ट के बारे में पूछा है। तो फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन की बात करें हमारे पास राइट आंसर क्या आ जाएगा, forty fourth portion northern black polished ware जिसको एनबीपीडब्ल्यू बोला, refer to the type of the pottery found from archaeological sites India dating back to 600 BCE. So option A 44th is the correct answer. Next question will be 45th. 45th question की बात करें, देखो उन्होंने क्या बोला है, अगेन पेयर बता रहे हैं नॉट करेक्टली मैच, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। फोर्टी फिफ्थ की बात करें तो राइट आंसर की बात करें हमारे पास क्या है, ऑप्शन बी, कौन सा, हर्मिका। हर्मिका जो क्या है करेक्टली मैच नहीं है इसके साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है फिफ्टी फर्स्ट। हाँ जी, फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कह रहा है following the Central Federation of Trade Union of Workers formed in India. तो देखो हमारे पास ये सारी की सारी ऑप्शन दी हुई है, इन ऑप्शन में आपने बताना है कि कौन सी फॉर्म हुई थी। तो राइट आंसर की बात करें, राइट आंसर आप देखो अकॉर्डिंग तो उन्होंने ये बोला है following statement, which of the following statements is correct, sequence of their formation. तो सीक्वेंस के अकॉर्डिंग बनाना है फॉर्मेशन के। तो सबसे पहले कौन सी बनी थी, सबसे पहले हमारे पास आ जाएगी, और सबसे पहले ये बनी थी, ठीक है, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन, ठीक है। उसके बाद अगर सेकंड की बात करें, उसके बाद हमारे पास, अ, all India national trade union आ जाएगा, उसके बाद हमारे पास थर्ड यूटीयूसी आ जाएगा, उसके बाद हमारे पास आ जाएगा फोर्थ पर भारतीय, फिफ्थ पर हमारे पास फिफ्थ आ जाएगा, सिक्स पर हमारे पास ये आ जाएगा। मतलब ऑप्शन ए, करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है? Option A is the correct answer. ठीक है, अ, अंकित जरूर वहां पहुंच रहे हैं, ठीक है, जल्दी बताते हैं। ठीक है, आगे देखो, अ, हमारे पास एट्टी सेकंड क्वेश्चन आता है सीधा का सीधा। देखो एटी तक भी पहुंच चुके हैं हम। Eighty second question, eighty second, this is okay. Eighty second question की बात करें, एटी सेकंड क्वेश्चन जो कह रहा है वो क्या कह रहा है? अ, Kautilya in his Arthashastra describe the availability of variety of pearls from the, जो पर्ल्स थे वो कहां के थे? तो राइट आंसर की बात करें, राइट आंसर हमारे पास क्या है? ऑप्शन सी, कहां का? जो हमारे पास क्या रहेगा, तमरापरामी रिवर था, जो कहां पर था? इन दी पंद्यान किंगडम में था जो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास एटी थर्ड, एटी थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है? Which of the following pairs of dynasty and king of Vijayanagara Empire is not correct? देखो अगेन नॉट करेक्ट के बारे में पूछा है तो मैक्सिमम मिस्टेक बच्चों की यहां पर होगी। एटी थर्ड के राइट आंसर की बात करें हमारे पास क्या है? एटी थर्ड इज डी, जो हमारे पास क्या है, Tuluva dynasty Ganda. Okay, eighty third, next is eighty fourth. Okay, eighty fourth question हमारे पास क्या है? Vengi is the capital of eastern Chalukyas is identify of the which of the following. देखो अगर किसी ने मूवी देखी होगी तो बहुत अच्छे इजीली आंसर दे सके। Right answer is option A Pedavegi. Right answer is option A Pedavegi is the right answer. Okay, eighty fifth again history में से ही है। एटी फिफ्थ क्वेश्चन कौन सा कहता है? Who among the following was the first elected king of Pala dynasty in the Kamarupa? तो right answer is option B Dharmapala. Right answer is option B Dharmapala is the right answer. ठीक है, चलिए तो ये सारे हमारे हिस्ट्री के क्वेश्चन हो चुके हैं। अब हम मैथ और रीजनिंग के पर फोकस करते हैं। मैथ और रीजनिंग की स्टार्टिंग हो रही है फिफ्टी सिक्स्थ क्वेश्चन से। चलिए ओके, फिफ्टी सिक्स्थ क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या है। कहता है अगर हमारे पास कोई सर्कल है पी एंड क्यू, उसमें क्या है, कोर्स है, ठीक है, सेंटर पॉइंट हमारे पास क्या है, और ओ है, ठीक है, A is suppose to be point intersect एक पॉइंट है, दोनों में पी क्यू को इंटरसेक्ट कर रहा है। Which of the following statement is correct, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होगी? अगर राइट आंसर की बात करें, राइट आंसर हमारे पास क्या होगा कि सबसे पहले क्या है, A, uh, sorry, A and O coincide and for them, uh, four parts of the circle produce the chord shall always be equal. देखो यहां पर जो ऑलवेज लिखा हुआ ना, इसकी वजह से सारी दिक्कत आ जाती है। अगर यहां पर ऑलवेज ना लिखा, ऑलवेज मतलब हमेशा रहेगा, तो ये चीज गलत है, हमेशा ऐसा नहीं होगा, ठीक है।
If A and O do not coincide then two of the four part of the circle produced by the chord shall always, again यहां पर ऑलवेज लिखा है। देखो स्टेटमेंट ये भी सही हो सकती थी अगर ऑलवेज ना लिखा होता। Right answer is option D, neither one nor two, दोनों में से कोई भी सही नहीं है। नेक्स्ट फिफ्टी सेवेंथ क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या है। P Q R S T are five friends, okay, the mean of P Q R S is 50। पहले का जो एक पेयर था जिसका मीन हम, हमने क्या बता दिया, 50 बता दिया। सेकंड क्या हो रहा है, whereas the mean of Q R S T is 50, बाकी जो है चार उनका मीन भी 50 है, ठीक है। Which of the following statement is correct, कौन सी स्टेटमेंट सही है? कहता वेट ऑफ टी इज 50, कि टी का वेट 50 है। ऊपर जो भी लिखा है वहां पर ऐसी कुछ कंफर्मेशन नहीं है जिसकी वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। उसके बाद weight of P and T are equal, के पी और टी का वेट इक्वल होगा, बिल्कुल जी बिल्कुल। देखो यहां पर पी को अगर मैं एग्जिट कर दूं और यहां पर अगर टी की एंट्री कर दूं, जो मीन है वो मीन मेरा सेम बन रहा है, जिसकी वजह से जो सेकंड स्टेटमेंट है वो मेरी करेक्ट है, ऑप्शन बी। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रीजनिंग का पड़ता है, सिर्फ एक क्वेश्चन जो रीजनिंग में है। P Q R S T U V W are sitting in facing north, north की तरफ फेस कर रहे हैं। P S are the neighbour, P S neighbour है, डब्ल्यू के बीच में, सॉरी डब्ल्यू क्या बने, यू और सॉरी क्यू और यू का नेबर है। टी की बात करें आर और वी का नेबर है। There are four people between P and V, P और वी के बीच, बीच में चार लोग बैठे हैं, आपने बताना है पी और आर के बीच में कितने लोग बैठेंगे। जब आप इसको सॉल्व करने जाओगे कम से कम चार या पांच ऐसे मतलब अल्टरनेट बनेंगे, ऑप्शन बनेंगे, लेकिन राइट आंसर की बात करें एक ही बनेगा जिसमें आपकी ऑप्शन क्या बनेगी, पी और आर में टोटल छह पोजीशन होंगी। मैक्सिमम आपको क्या दिख रहा होगा, पी और आर में मैक्सिमम दो पोजीशन दिख रही होंगी, मैक्सिमम आपका यही आ रहा होगा। नेक्स्ट देखो फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन हमारे पास, फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन क्या कहता है, fifty nine the angle of elevation of the top tower from the top and the bottom of a 10 metre tall building is 30 degree Celsius and 45 degree Celsius. ठीक है, एक 30 डिग्री सेल्सियस पर देख रहा है, दूसरा 45 डिग्री सेल्सियस पर, no sorry degree not Celsius respectively. ठीक है, approximately the height of the tower in metres from the top of the building, वो हमने फाइंड आउट करनी है, जिसकी अंडर रूट थ्री की हमें वैल्यू दी रखी है। राइट आंसर की बात करें, इसमें राइट आंसर क्या है, option C 13.65 is the right answer. Next question sixtieth, ये आप रीजनिंग में भी इंक्लूड कर सकते हो, मैथमेटिक्स में भी इंक्लूड कर सकते हो। ए मल्टीपल क्वेश्चन पेपर जो फिफ्टी क्वेश्चन है जिसमें ए बी सी डी हमारे पास ऑप्शन अलग अलग, अगर करेक्ट आंसर करेंगे तो चार मार्क्स मिलेंगे, अगर इनकरेक्ट आंसर करेंगे तो माइनस वन मिलेगा। लेकिन जो स्टूडेंट था उसने क्या किया, सारे के सारे मतलब ऐसे तुक्का लगा दिए, ठीक है, मतलब A B C D A B C D A B C D तो, अ, के तौर पर सही कर दिया। अब कहता है, कहता फ्रॉम क्वेश्चन वन अगर एंड तक देखा जाए option C is the correct answer. जहां पर भी ऑप्शन सी मार्क हुआ होगा सारे के सारे करेक्ट आंसर होंगे। तो अगर देखो टोटल हमारे पास 50 है, टोटल हमारे पास 50 है, उसमें मेरे मुझे क्या पता चलेगा कि 12 कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जो करेक्ट आंसर रहे होंगे, ठीक है। 12 की बात करें तो 48 मार्क्स बनेंगे उसके, लेकिन बाद में हमें यहां पर क्या बोला है, नेगेटिव वन मार्किंग भी बोली है, माइनस वन की नेगेटिव मार्किंग बोली है। तो माइनस वन के पीछे जो नेगेटिव मार्किंग मेरे पास कितने बचेंगे, 38 क्वेश्चन जो उसके गलत हुए हैं आउट ऑफ 50 क्वेश्चन। तो 38 को यहां पर माइनस करोगे, राइट आंसर आपका option C 10 is the right answer. चलिए sixtieth, after sixtieth there is sixty second. Okay okay, container की बात की है, कंटेनर एक्स में मेरे पास क्या है, मिक्सचर है किसका, ऑयल और वाटर का, जो किसके में है वन रेशो थ्री में है। ऐसे ही कंटेनर वाई, वाई है जिसमें मिक्सचर है टू रेशो थ्री में। अब देखो क्या गिरा है, दो लीटर हमने एक्सट्रैक्ट कर लिया लिक्विड किसमें, कंटेनर एक्स में। ऐसे ही फाइव लीटर एक्सट्रैक्ट कर लिया कहां से, कंटेनर वाई में। अब कंटेनर जेड में इनको डाल दिया, लेकिन कंटेनर जेड में जब डाला तब वहां already one litre of pure oil पहले ही पड़ा था। तो सब कुछ करने के बाद अब उन्होंने क्या बोला है, बताओ ऑयल की परसेंटेज क्या थी जो नया कंटेनर था। तो सिक्सटी सेकेंड क्वेश्चन की बात करें, राइट आंसर हमारे पास क्या है, option C 43.75 is the right answer, जो परसेंटेज रहेगी ऑयल की मिक्सचर में। A solid circular metallic disc of radius 12 inches thickness मेरे पास क्या है, 4 इंची है, मेटल शेप है, उसको क्या बना दिया, सॉलिड डिस्क बना दिया, ठीक है, जिसका रेडियस कितना है, 60 इंचेस, 16 इंचेस उसका रेडियस है। तो बताओ थिकनेस क्या है, तो हमने जनरली पता है कि थिकनेस मेरी क्या होगी, कम ही होगी। तो right answer is option B 2.25 is the right answer of sixty third question. Now sixty fourth question पर चलते हैं। ओके, सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन जो हमारे पास क्या है, डीआई में है, बहुत इजी डीआई थी, कुछ ज्यादा करने की जरूरत नहीं थी। ओके ठीक है, कुछ भी ज्यादा आपको चेंजेस करने की जरूरत नहीं थी, मतलब बहुत इजी थी डीआई। ओके, तो डीआई के सीधा क्वेश्चन पर ही जाता हूं, सीधा आंसर आपको बता देता हूं, ठीक है। क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या है, how many of these companies earning increase by at least 20% in the year 2020, कहां से, 2016 से। 2016 से आपने कहां देखना है, सिर्फ और सिर्फ अर्निंग देखनी है कि कितनी इंक्रीज हुई है, वो भी कम से कम उन्होंने क्या बोला, एटलीस्ट 20%, मतलब 20% से ज्यादा होगी तो भी आपका आंसर बनेगा, लेकिन 20% से कम होगी तब आपका आंसर नहीं बनेगा। तो राइट आंसर इज, ऐसी तीन कंपनी है जिनकी अर्निंग इंक्रीज हो रही है फ्रॉम 2016 टू 2020। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी फिफ्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। थोड़ा मुझे जरूरत पड़ेगी ऊपर ग्राफ की भी, टेबल की। In 2020 the relative profit jump of which uh, company was maximum?
अब प्रॉफिट के मैक्सिमम की बात की है जो आपके previous year as compare to previous year, कौन से ईयर की, दो हज़ार, अ, 2020 की। तो 2020 में आपने कुछ नहीं करना है, जैसे इस क्वेश्चन में देखो कटिंग करके दिखाई हुई है स्टूडेंट ने, वैसे ही अगर आप कटिंग करके देखो आपको पता चल जाएगा जिसकी सबसे ज्यादा होगी वो आपका राइट आंसर होगा, मतलब कंपनी वाई। कौन सी option B is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 66, जो हमारे पास क्या है, कहता है 2017 में आपने बताना है अगर एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट प्रॉफिट जंप की बात करें, which company was maximum of the previous year. अब प्रीवियस ईयर के मैक्सिमम के अकॉर्डिंग बात की है, मैं सीधा आंसर बता दूं, अब पीछे टेबल पर नहीं जाऊंगा। Right answer is option A 66, right answer is option A 66। चलिए 66 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनता है जो हमारा मैथमेटिक्स आता है 92, 92nd क्वेश्चन, 92nd, 92nd, ओके। तो नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन देखिए काफी इंटरेस्टिंग रहा था। ये क्वेश्चन उन क्वेश्चन में था जो क्वेश्चन आप छोड़ोगे एग्जाम में, क्योंकि अगर आप ये क्वेश्चन लेके बैठे ना एग्जाम में तो मतलब कोई ना कोई गलती आप जरूर करोगे, पक्का करोगे, तो ये स्किप करने वाला क्वेश्चन था। तो नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है टोटल 7 हेमिस्फीयर थे हमारे पास कंटेनर पे, जिनका रेडियस क्या था, आर मीटर था, जो कि पूरे के पूरे फिल थे विद वाटर। कहता अगर मैं सबको ट्रांसफर कर दूं किसमें, एक और हेमिस्फीयर कंटेनर में जिसका रेडियस 1.5 टाइम्स था जो मेरा प्रीवियस रेडियस था, ठीक है। Uh, that maximum number of smaller container get empty, ताकि ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम नंबर जो स्मॉलर कंटेनर थे वो क्या हो जाए, एम्प्टी हो जाए। बताओ पीछे जो स्मॉल कंटेनर बचे थे उनमें कितने कंटेनर ऐसे होंगे जो अभी भी भरे हुए हैं, मतलब अभी खाली नहीं हुए, मतलब ये वाले रेडियस वाले, छोटे वाले रेडियस वाले कंटेनर आपने बताने हैं जो अभी भी खाली नहीं हुए। तो राइट आंसर इज ऑप्शन 3, ठीक है, या ऑप्शन सी कि ये जो कंटेनर है वो अभी तक खाली नहीं हुए। तो नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन भी काफी इंटरेस्टिंग रहा था। The length of the radius of the circle passes through the point 0003 and 20। तो आपको ग्राफ याद आ गया होगा स्कूल टाइम में, ठीक है। Right answer is option D, under root thirteen divided by two is the right answer. Ninety fourth question की बात करें जो हमारे पास क्या कहता है, suppose x and y are the distance variable that takes value from 1 2 3 4 5 6, the probability of, uh, the probability that the value of the expression this is even. देखो कुछ नहीं करना, जो वैल्यूज थी अगर वहां यहां यहां पर फिट करें तो जो आपका आंसर आएगा क्या वो हमेशा इवन आंसर आएगा या नहीं आएगा, उसकी आपने प्रोबेबिलिटी बना दी है। तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी, 1/3 प्रोबेबिलिटी रहेगी कि 1/3 प्रोबेबिलिटी है कि आपका आंसर इवन आएगा। नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन की बात करें, नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन हमारे पास क्या है, सपोज ए बी सी जो ग्रेटर देन 0 है, दी इक्वेशन, अगर ये बात करें हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन पड़ी है, real roots namely alpha beta Then which one of the following is correct, इनमें से देखो करेक्ट आंसर कौन सा है। देखो पूरी एक्सप्लेनेशन की वीडियो आपको एक दो दिन में मिल जाएगी, अभी सिर्फ और सिर्फ आपको आंसर बता रहा हूं क्योंकि देखो अलजेब्रिक भी आ रहा है, थोड़ा थोड़ा, अ, ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन भी आ रहे हैं। तो नाइंटी फिफ्थ क्वेश्चन की बात है, राइट आंसर की बात करें, option C is the right answer. जो अल्फा बीटा होंगे वो छोटे होंगे, किससे, जीरो से छोटे होंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, एजिस पर क्वेश्चन आया, the ages of Mister Kumar and his son are in the ratio of five ratio three. ये प्रेजेंट के टाइम की बात बताई है। 15 ईयर बैक की बात करें तो हमारे पास क्या है, टू रेशो वन। उन्होंने क्या बोला है, what was the age of Mister Kumar when his son was born, जब उनके बच्चे का जन्म हुआ था तब उनकी एज क्या थी, तो एज कितनी थी, 30 साल एज थी, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या आ जाएगा 75 और 45 आ जाएगा, 75 फादर की, 45 हमारे पास सन की एज आ जाएगी। तो जब सन पैदा हुआ था तो फादर कितने थे, नाइन, सॉरी थर्टी ईयर्स के थे। ओके, आई थिंक ऑलमोस्ट सारे मैथ के क्वेश्चन हो चुके हैं। एक फिजिक्स का क्वेश्चन था, वो आई थिंक करवा दिया गया था आपको, ठीक है, जो फिजिक्स की इक्वेशन से था 113 क्वेश्चन, जिसमें हमारे, आ, हमने इनिशियल वेलोसिटी और जो हमारी फाइनल वेलोसिटी है वो यूज करनी है, तो answer is B 1400 metre. Okay, ninety fifth का डी होगा, नाइंटी फिफ्थ का डी आपको बाकी एक्सप्लेनेशन में पूरा पता चल जाएगा, ठीक है, एक्सप्लेनेशन में आपको कंप्लीट आंसर मिल जाएंगे। ओके, उसकी टेंशन मत लो। ओके, अ, तो आप सभी को एक बार ये है कि लाइक कर देना, ठीक है, वीडियोस को शेयर कर देना, क्योंकि साथ के साथ आपको आंसर की भी डिस्कस की गई है। और एक बात बता दूं, जो ईओ का, ई और एओ का एग्जाम हुआ था मॉर्निंग में, ठीक है, मॉर्निंग शिफ्ट में जो एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसमें कुछ क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, किसमें, एपीएफसी में। अगर आपने दिया था कम, तो कम से कम आपको याद होगा, ठीक है, अगर आपने answerkey देखी होगी तो कम से कम आपने वही आंसर वहां पर पुट कर दिया होंगे, ठीक है। ओके, तो कुछ ऐसे रिमेनिंग क्वेश्चन है, ठीक है, उसके आंसर जो बचे हुए हैं वो आपको बता रहे हैं थोड़ी ही देर में, ठीक है। तो आपको अभी तक क्या लगता है कि मैक्सिमम अटेम्प्ट आपकी कितनी गई है, और, अ, जो कट ऑफ है वो कट ऑफ तो नहीं पूछूंगा मैं, इतनी दूर तक नहीं जाऊंगा, तो आपकी अटेम्प्ट अभी तक कितनी रही है? अ, ओके, अ, विशाल, ठीक है, मैं देख लूंगा, कोई बात नहीं। 113 का ए नहीं, ए नहीं आएगा, उसका बी आएगा, बी आएगा, जो फिजिक्स का क्वेश्चन है जिसमें इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी इंक्लूड की जाएगी, एक्सेलरेशन निकाली जाएगी, उसके बाद फर्दर डिस्टेंस निकाला जाएगा, तो फोर्टीन हंड्रेड, सॉरी, 4500 मीटर जो हमारा डिस्टेंस आएगा। ओके आकाश, वेरी गुड, 92 अटेम्प्ट। ज्योति, अभी टाइम लगेगा इस चीज को, ठीक है, वो गलती से मुंह से निकल गया था, ठीक है, इतनी जल्दी मतलब, अ, नहीं, अ, बता सकते। फोर्टी, ओ माय गॉड हर्षदीप, अ, इतने ज्यादा, ओके आकाश, <laughs> सरबजीत, ओके ठीक है, समझ गया मैं। 97। आ, Prachi, hope for the best, उम्मीद करो। ओके, तो अभी आपने आइडिया लगा लिया होगा कि कितने गलत आए हैं। देखो अगर मैं EPFO, EO और AO एग्जाम की बात करूं जो रहा था टफ, लेकिन APSC एग्जाम की अगर बात करूं जो मॉर्निंग शिफ्ट के एग्जाम से थोड़ा स्लाइटली बेटर रहा था, बेटर इन द सेंस कि इजी रहा था। तो लेट्स सी, नवीन, अभी मैं इस चीज पर कोई कमेंट नहीं करूंगा, ठीक है, क्योंकि अभी मैक्सिमम अटेम्प्ट अगर जब पता चलेगी उसके बाद ही कुछ होगा।
हम्म, बता दो।
नहीं
है? तुझे दसना, तुझे दस।
मैंने पता नहीं केड़े केड़े क्वेश्चन है।
हाँ, बस मैं दस दस।
चलो बाकी जो क्वेश्चन है दविंदर सर करवा रहे हैं।
हाँ भी बच्चे जी, तो थोड़े से क्वेश्चन रह चुके हैं बच्चे हमारे पॉपुलेशन और ग्लोबलाइजेशन के कुछ क्वेश्चन है, कुछ साइंस के, वो आपको मैं कवर करवा देता हूँ अभी, देखते हैं है ना जी क्या क्या आंसर आया था उनका। Just let me, okay, main cause of ocean acidification तो हमने कवर कर लिया था ना। ओके, 114th क्वेश्चन हम करते हैं, 114th क्वेश्चन वो देखते हैं उसका क्या आंसर लगाया आपने। 114th, लो जी, साइंस का क्वेश्चन था बच्चे, पूछा गया था कि अगर, अगर कोई, अगर किसी ऑब्जेक्ट को हम कनकेव मिरर के सामने रख दे एट इन्फिनिटी पोजीशन, तो क्या जो है कौन सी इमेज बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनेगी फोकल पॉइंट पे, पहली बात तो फोकल पॉइंट पे ही बनेगी, रियल और इन्वर्टेड बनेगी या फिर वर्चुअल और इरेक्ट बनेगी, आपको बताना था। तो इसका आंसर बच्चे आना था जी A is the correct option, A is the correct option. Real और इन्वर्टेड इमेज बननी थी फोकल पॉइंट पे। 114th का बच्चे क्या आंसर आना था जी, A is the correct option, A. Alright जी, शाबाश, वेरी गुड। डी नहीं था भाई आकाश यादव जी, डी नहीं था, डी ए था, ए। ऑलराइट बच्चे, उसके बाद हाँ ये भी हमारा 112th क्वेश्चन, ये भी बच्चे साइंस वाला हमारा रह रहा है, उसका भी हम कवर करते हैं इसको। हम्म। <clears throat> लो जी, बोलते for an elastic collision, inelastic collision between two objects, अगर इन इलास्टिक कोलिजन हो रही है दो ऑब्जेक्ट्स में तो क्या होगा? काइनेटिक एनर्जी कंजर्व रहेगी, मोमेंटम नहीं रहेगा, मोमेंटम कंजर्व रहेगा, काइनेटिक एनर्जी नहीं रहेगी। यही आंसर था मेरे भाइयों बी। मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा पर काइनेटिक एनर्जी नहीं रहेगी in terms of, in case of inelastic collision between two objects. 112 का आंसर क्या आना था बच्चे, B is the correct option, B is the correct option. ये मेरे भाइयों ये भी हमारा हो चुका है। अच्छा, हमारे कुछ क्वेश्चंस बच रहे थे, ओके हाँ जी ठीक है, हाँ ये आगे बच्चे हमारे सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन से बच्चे हमारा जो है ग्लोबलाइजेशन और पॉपुलेशन वाला जो है पार्ट है उसको हम कवर करते हैं। सेवेंटी थर्ड से सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, Here it is बच्चे, कंसीडर करें फॉलोइंग स्टेटमेंट्स कि population change in an area is an important indicator of economic development of that region. पहली स्टेटमेंट बोल रहा है, आपको बताना है कि यार ठीक है कि नहीं, ठीक है जी। Population change in an area is not an indicator of social upliftment of that region. दोनों ही स्टेटमेंट उन्होंने करेक्ट पूछा था, दोनों स्टेटमेंट बच्चे रॉन्ग थी। आंसर क्या था? D, neither one and neither two. Neither one और neither two is the correct option of the third seventy third question. D answer था इसका, डी। ओके जी, डी। ऑलराइट बच्चे, उसके बाद सेवेंटी फोर्थ की बात करूं, नॉट करेक्ट बताना था बच्चे हमें ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में। ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में नॉट करेक्ट ऑप्शन बताना था आपको कि ऑप्शन कौन सा करेक्ट नहीं है मेरे भाइयों। तो इसका आंसर सीधा बता देता हूं बच्चे, D. Under the welfare approach to the human development the government protects and promote private entrepreneurs to maximise expenditure on welfare. बच्चे ये जो स्टेटमेंट ह्यूमन डेवलपमेंट के कंटेक्स्ट में गलत स्टेटमेंट है, D is the correct option. ठीक है जी, D is the correct option. लो जी सही हो गया अरुण दुबे, बधाइयां हो आपको बच्चे। जो भी बच्चे नए देख रहे हैं बच्चे, आप सभी को बता दूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसे ही क्लासेस आगे भी चलती रहेंगी, एग्जाम्स और भी बहुत आनी है, सो अच्छे से तैयारी करनी है तो यहाँ पे इसको कर लो। सो ग्लोबलाइजेशन के बारे में दो स्टेटमेंट पूछी गई। ग्लोबलाइजेशन के बारे में बच्चे दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट थी कि अगर ग्लोबलाइजेशन होती है तो उससे ट्रांस बॉर्डर करेंसीज का स्प्रेड होता है, digital cash, global credit cards उसका भी एक्सपेंड होता है किसी भी पर्टिकुलर कंट्री में जहां पे ग्लोबलाइजेशन हो चुकी है। पहली स्टेटमेंट ठीक। सिक्योरिटी मार्केट्स भी मोमेंटम गेन करती हैं बच्चे, electronic round the world trading start होती है, बिल्कुल ठीक बच्चे। C both one and two is the correct option. Seventy fifth का आंसर क्या आना था बच्चे? सी इज द, तुक्का लगाया था, ठीक हो गया, चलो कोई बात नहीं। एपीएफसी का था बच्चे एक ही पेपर हुआ था, एक ही पेपर था, ठीक है। लो मेरे भाइयों ये भी हमारा करेक्ट होता है। उसके बाद बच्चे बहुत ही सिंपल एक क्वेश्चन मैंने कई बार अपने करंट अफेयर एनालिसिस में जो हम हर रोज करते हैं ग्यारह बजे, वहां पे भी इसका जिक्र किया था, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। लो मेरे भाइयों food and agriculture organisation stat के हिसाब से बच्चे इंडिया की मिल्क प्रोडक्शन की बात करो तो बोल रहा है कि इंडिया का सेकंड रैंक है in the world in milk, in milk production. ये तो गलत हो गया क्योंकि इंडिया भाई पहले नंबर पे है। और दूसरी स्टेटमेंट थी कि 24% ग्लोबल मिल्क प्रोडक्शन है इंडिया की 2021-22 में। ये जो स्टेटमेंट थी करेक्ट थी, ये स्टेटमेंट करेक्ट थी। मैं बी, हाँ B is the correct option, so B is the correct option. अब लिख के ला देते ना, बढ़िया ना।
अच्छा अच्छा ये है ना सिक्सटी एट से ना, बस ठीक, डन, ठीक है जी। लो मेरे भाई सेवेंटी सिक्स का हो गया। अकाउंटिंग भी बच्चे मैं करवा देता हूँ, कोई टेंशन नहीं है, आपको बता देता हूँ उसका भी क्या सीन है, ठीक है जी। ओके सेवेंटी सेवन का तो हमने कर लिया था, जी ट्वेंटी है ना वाला, ये नाइनटीन कंट्रीज था, इन्होंने ट्वेंटी कंट्रीज बोल रखा था। ओके हाँ, ये सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन बच्चे यूनिकॉर्न के ऊपर पूछा था। यूनिकॉर्न कंपनी क्या होती है मेरे भाइयों, पहली बात पूछा यहाँ पे, ये जो था बच्चे टेन बिलियन डॉलर, ये गलत हो गया। अगर कोई कंपनी बच्चे वन बिलियन डॉलर अचीव कर ले तो उसको यूनिकॉर्न माना जाता है। सो पहली स्टेटमेंट तो गलत थी। यहाँ पे लिखा कि only a private held startup can be a unicorn, क्या कोई पब्लिक स्टार्टअप यूनिकॉर्न नहीं कहला सकती? तो ये जो स्टेटमेंट ठीक थी। According to definition, strict to the definition बच्चे, B is the correct option, B is the correct option, two only, है ना जी। शाबाश जी, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी। अच्छा संतोष ट्रॉफी हो गया था हमारा। हम्म ठीक है सर, ये तो हो गया ना। अभी हम अकाउंटिंग का कर लेते हैं ना, आप करा लो, आ जाओ आ जाओ, आ जाओ, नहीं कर लो आप।
हाँ जी, हेलो एवरीवन, आई होप के सभी मेरे चेहरे से फेमिलियर होंगे। हाँ जी
सिक्सटी एट तक
ठीक है। देखो ईओ का पेपर हम सोच रहे थे कि थोड़ा इजी आने के चांसेस थे कि भाई इजी आएगा ईओ का पेपर, लेकिन एपीएफसी का paper as, uh, in comparison to EO easy आया। ठीक है, ईओ का पेपर थोड़ा सा टफर साइड पे रहा। ठीक है, डीमोरलाइज करने के लिए यूपीएससी ने ऐसा शायद किया होगा। ठीक है, ज्यादा पोस्ट थी इसलिए भी किया होगा, पिछली बार पेपर इजी दे दिया था।
आपने सर बोला भी था अपने सेशन में ना अभी, हाँ ए यू यू के पेपर के बाद,
ठीक है जी, मैंने सेशन में भी बोला था कि भाई, आ, हाँ कि भाई थोड़ा सा ध्यान से जाना, इजी पेपर हो सकता है।
और बच्चे बोल भी रहे थे कि दस परसेंट जो थे बच्चे आ, आ रहे थे किसी भी क्लास में ए, ए, ए पी एफ सी के एग्जाम के लिए, मतलब प्रेजेंस रेशो।
हम्म, हाँ जी, सिक्सटी एट्थ क्वेश्चन, देखो सिक्सटी एट्थ क्वेश्चन क्या आंसर है sir?
B, B is the correct
B is the right answer. हाँ जी, B is the right answer. ठीक है, बी आपका सही आंसर है भाई। सिक्सटी एट क्वेश्चन अकाउंटिंग का क्वेश्चन है। ठीक है, next sixty ninth question अगर आप देखें ऑडिटिंग का क्वेश्चन है भाई, सिंपल, बी ऑप्शन आपका आंसर है।
sixty ninth question B, B
हाँ जी, बी ऑप्शन आपका आंसर है, overall audit strategy, B option आपका सही आंसर रहेगा भाई।
overall
हाँ जी,
goodwill account seventieth question real account.
seventieth Goodwill account जो है दैट इज रियल अकाउंट भाई, सेवेंटियथ का फिर से बी ऑप्शन सही है। ठीक है, सेवेंटियथ का बी आंसर आपके पास सही रहेगा।
हम्म, फिर आता है बच्चे नाइन, सर सीधा नाइन्टी सेवन्थ क्वेश्चन में,
अ, अर्चित जी थोड़ी देर में बता देता हूं क्या आंसर रहेगा उसका। हाँ जी,
तुक्का सही है? <laughs> बच्चे बोले तुक्का सही। अच्छा इसके बाद नाइन्टी सेवन्थ क्वेश्चन से सीधा जा रहे हैं इसके बाद।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा 97 क्वेश्चन है भाई, नेक्स्ट।
हाँ जी, ये रहा भाई नेक्स्ट क्वेश्चन,
97 का sir C option,
C option इसका आंसर है भाई, गोइंग कंसर्न अजम्पशन।
गोइंग कंसर्न।
ठीक है, सी ऑप्शन आपका सही आंसर रहेगा भाई।
98,
आ, दीपक जी अभी बताता हूं भाई। हाँ जी, नाइन्टी एट्थ ये रहा भाई क्वेश्चन।
98
ठीक है,
इसका सर 98 का है डी,
डी आंसर है भाई। ठीक है भाई, डी आंसर है three Lakh thirty thousand as per Anurag sir, as per Anurag sir.
थ्री लाख थर्टी thousand. hmm, 99th
Ashish ji कह रहे हैं कि चार आए थे चौबीस में से सिर्फ एपीएफसी में। देखो वो डीमोरलाइजेशन इफेक्ट था, आपको अगर याद है, ठीक है, प्लस एज फैक्टर भी इसमें एक थोड़ा सा रोल प्ले कर रहा था।
दस परसेंट ही
हाँ जी, चलिए next Ninety ninth C answer है भाई इसका, सब्सटेंस ओवर फॉर्म।
नाइन्टी नाइन्थ।
ठीक है, यही है सर, C option substance over form.
हाँ जी, हाँ जी सर, यही है। इसके बाद हंड्रेड क्वेश्चन है,
भाई वन डबल जीरो पे जा रहे हैं, अकाउंटेंसी का क्वेश्चन वन डबल जीरो, एक बार और रिपीट करूंगा, एक बार करने के बाद तो परेशान मत होना। हाँ जी, सी आंसर यहां पर रहेगा ten thousand six hundred, ten thousand six hundred.
हंड्रेड का है सर सी, टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ten thousand six hundred, six वन वन ओ वन।
हाँ जी, एक सौ एक, क्वेश्चन नंबर वन जीरो वन, A answer है भाई capital receipt, capital receipt.
इसका है sir A, capital receipt, capital
हाँ जी, एक सौ दो पे पहुंच गए हैं, शायद आपकी सेंचुरी हो गई है।
एक सौ दो, एक सौ दो का है सर ए, going concern concern.
ए आंसर है भाई going concern Consistency accrual. हाँ जी,
एक सौ आता है सर, फिर एक सौ चार,
एक सौ चार पर जा रहे हैं भाई,
एक सौ चार का आंसर है सर डी,
डी आंसर रहेगा भाई यहां पर। ठीक है, provision is a charge against profit.
provision is charge
ठीक है जी, ये आंसर है भाई अकाउंटेंसी के।
एक सौ पाँच का एक और है सर एक सौ पाँच,
नहीं आशीष जी, गुडविल अकाउंट रियल बताया गया है।
रियल अकाउंट ही होता है भाई, रियल अकाउंट एक सौ पाँच रहता है सर, एक सौ पाँच का डी है,
हाँ जी, एक सौ पांच का आंसर है D, cash sales not recorded in cash book.
D cash sale cash. हाँ, ये सर अकाउंटिंग के क्वेश्चन से सारे
एक बार मैं पूछ लेता हूं भाई, लो आपके सामने ही अनुराग सर को फोन करके पूछ लेता हूं। हाँ जी, हाँ जी, डोंट वरी, बस एक मिनट दो, अभी कंफर्म कर देंगे। वो किसी कारणवश यहां नहीं आ पाए बस।
रियल अकाउंट ही है वैसे। एक सौ तीन, एक सौ तीन का पूछ रहे हैं बच्चा, मैं बताता हूँ।
हाँ जी, एक सौ तीन का आंसर पूछ रहे हैं तो बता दें सर एक बार प्लीज।
तो इसको एक सौ तीन का सर मेरे ख्याल से ट्रायल बैलेंस का ऊपर है, ये भी उनसे पता करना पड़ेगा हमें। इसमें की
हाँ जी, तो शायद अभी तो कॉल पिक नहीं कर रहे हैं, बट आंसर, आंसर बच्चों ने भी दे दिया है, रियल अकाउंट है, कोई डाउट नहीं है इसमें, राजीव जी ने भी बोल दिया है।
हाँ वो देखो बच्चे बोल रहे हैं बीच में गुडविल रियल होता है ना, रियल अकाउंट ही होता है। हम्म।
हाँ जी ठीक है, सेवेंटी फर्स्ट का आंसर देख लेते हैं एक बार, क्या कह रहे हैं
<laughs> कहते गूगल कर लो सर, सर से क्या पूछना।
हाँ, सर देखिए गूगल तो हम सारे ही क्वेश्चन कर सकते हैं।
<laughs>
हाँ जी
वो बात भी सही है ना।
हाँ हाँ ठीक है, हाँ जी, सेवेंटी फर्स्ट को मैं बता देता हूँ भाई आपके लिए, इंश्योरेंस का क्वेश्चन था सेवेंटी फर्स्ट ना, ठीक है।
सेवेंटी फर्स्ट हाँ प्रिंसिपल
ये है D option, indemnification of the insured, indemnification of the insured, D answer है भाई, ठीक है। हाँ जी
हो गए मेरे ख्याल से ना सर सारे क्वेश्चन ना।
हाँ जी, तो सारे क्वेश्चंस हो चुके हैं ऑलमोस्ट, ठीक है।
और सभी बच्चे लाइक कर दो यार सेशन को, 700 बच्चे लाइव बैठे हैं और 179 लाइक्स हैं, बहुत ज़्यादा कम है।
देखिए आ, हम अब भगवान से दुआ करते हैं कि आपका पेपर अच्छा गया हो, ठीक है, और आप कट ऑफ में शामिल हो जाएं।
हम्म हम्म
हाँ जी, कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं, उसकी आंसर की टेलीग्राम पे अपलोड कर दी जाएगी। चार या पांच क्वेश्चन है, डोंट वरी, ठीक है।
थोड़ी देर में कर देंगे। हम्म
डाउटफुल क्वेश्चंस हैं तो थोड़ा सा टाइम लगेगा उनकी आंसर की को अपलोड करने में। हाँ जी ठीक है, अर्चित जी वो ट्रायल बैलेंस वाला क्वेश्चन इसीलिए छोड़ा हुआ है। हाँ जी, वो ट्रायल बैलेंस वाला इसीलिए छोड़ा हुआ है, 111 क्वेश्चन भी इसीलिए नहीं किया है, ठीक है। तो आई
अभी अभी थोड़ी देर में ही आपको जो है हम अपनी आंसर की प्रोवाइड कर देंगे टेलीग्राम में, वहाँ पे आपको सारे आपके शंकाएं दूर हो जाएंगे।
अच्छा कोई बात नहीं हर्षदीप जी, मैं भी मजाक ही कर रहा था यार, ठीक है। आप लोग तो सभी स्टूडेंट्स हो, हम हमारे साथ मजाक कर सकते हैं, मैं आपके साथ कर सकता हूँ।
और
हाँ जी,
अभी बच्चे कट ऑफ के बारे में पूछ रहे हैं, कट ऑफ के बारे में अलग से वीडियो बनाएंगे हम ना।
देखो कट ऑफ के बारे में वैसे तो हम अलग से वीडियो बना देंगे, बट मोस्ट प्रॉब्ली जो चांसेस हैं, जो लास्ट टाइम ईपीएफओ की कट ऑफ गई थी उसके आसपास एपीएफसी की कट ऑफ रहेगी 65% के आसपास, ठीक है।
हम्म।
और ईओएओ की कट ऑफ कम जाने के चांसेस हैं पूरे पूरे, क्योंकि पेपर जो है स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग वो टफ आया।
प्राची चावल जी बोले मैं तो आउट ऑफ रेस हूँ। प्राची चावल जी।
कोई बात नहीं, आई थिंक कि आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस तो मिला होगा, अब आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए आप प्रिपेयर कर सकते हैं बहुत अच्छे से।
हम्म एक्सपेक्टेड कट ऑफ के ऊपर बच्चे सेशन बन जाएगा है ना, बना देंगे।
हाँ जी, एक्सपेक्टेड कट ऑफ के लिए हम सेशन जरूर बनाएंगे। ये लो अनुराग जी का आंसर आई, क्वेश्चन आ ही गया है। हाँ जी, 103 एक बार अनुराग सर 103 क्वेश्चन है एक ना, ट्रायल बैलेंस वाला। हाँ वो एक बार देखना यार, मैं लाइव ही हूँ सेशन में।
ए है भाई इसका answer, a credit purchase of thousand from Mister Singh is credited wrongly to the account of Mister Akash, right?
A A is the correct option,
Not detected है सर ये।
not detected.
हेलो, हाँ जी, नॉट डिटेक्टेड है ये। ए है भाई इसका आंसर ए है। धन्यवाद अनुराग जी।
103 का ए।
हाँ जी, ओके, मेरे तो 82 आ रहे हैं, कट ऑफ पलट।
आकाश यादव जी इंग्लिश बहुत देर पहले करवा दी है, इसी वीडियो को अब देखो दोबारा से।
ठीक है, इस, इसमें ना हमने पहले इंग्लिश करा दी है, फिर भी चलो एक बार मैं बता देता हूँ इंग्लिश के ना सारे आंसर्स, डोंट वरी, मैं एक बार बता देता हूँ सारे आंसर्स।
पहले 20 थे ना।
हाँ जी, फर्स्ट ट्वेंटी था। हाँ जी, ये है फर्स्ट क्वेश्चन, देखो इसका आंसर है डी। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है भाई डी। ठीक है, first question answer is D. Second question, हाँ जी, second question answer is C, answer is C. Third question answer is again C, the demand for millet is not very encouraging, C answer है भाई। फोर्थ क्वेश्चन सी आंसर है, the use of improvised local machines for removing husk from millets has been a turning point for millet farming. हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव का ए आंसर है भाई। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फाइव का ए आंसर है सस्टेनेबल फार्मिंग प्रैक्टिसेस। ठीक है, डाउटफुल है बट अभी के लिए ए मान करके चलिएगा। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ये मुझे एक बार देखना पड़ेगा, फिर भी मैं यहाँ से यहीं से करके आपको बता देता हूँ। देखो ठीक है, ये है given that he was clearly innocent. ठीक है, ये आ गया भाई, क्यू आ गया, क्यू से शुरू हो रहा है, दो ऑप्शन है। ठीक है, <coughs> his decision to plead guilty, S आएगा उसके बाद क्यू एस पी आर। ठीक है, सी आंसर है भाई। हाँ जी पुलकित जी, वही करा रहा हूं, इंग्लिश ही करा रहा हूं। सेवेंथ क्वेश्चन पर चल रहे हैं भाई। हाँ जी, सेवेंथ क्वेश्चन है ये रहा, it is difficult to practice, Q S वाला आप पेयर ढूंढ सकते हैं, ये रहा <coughs> क्यू एस, डी आंसर रहेगा सेवेंथ क्वेश्चन का। हाँ जी, एट्थ क्वेश्चन ये रहा भाई, people in dire need it is a truth, तो क्यू से शुरू होगा, ये तो क्लियर है, क्यू से शुरू ये हो रहा है और एक ये हो रहा है। It is a truth universally acknowledge that People in dire need for assistance reach out to their friends and family. ठीक है, तो यहां पर क्या रहेगा, क्यू और उसके बाद आर, फिर पी, यहां पर देखो दिखा रहा है वो, ये गलत हो जाता है, तो क्यू पी एस आर रहेगा, क्यू पी एस आर आंसर रहेगा यहां पर। हाँ जी। <laughs> अब देखो ये तो बाद में ही पता चलेगा, बट हमारी answerkey टेंटेटिव है, देखो हमसे गलतियां हो सकती हैं, बट बहुत कम चांसेस हैं कि हम गलतियां करेंगे, ठीक है ना। हाँ जी, चलो, his vengeful and diabolical nature, P और आर दोनों का कॉम्बिनेशन बनेगा, पी और आर वाला एक में ही है, डी में वो आपका आंसर है भाई। Ninth question D answer. Tenth question देखो ये भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था, ठीक है। अब यहां पर देख सकते हैं आप, between the two rival teams I have witnessed bitter fights on more than one occasion, ये इस तरीके से है, बट यहां पर जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, on more than one occasion I have witnessed bitter fights between the two rival teams, ठीक है। तो आर ये पहले आएगा, उसके बाद एस आएगा, then P and then Q, ठीक है, ये रहेगा भाई आंसर, ठीक है। टेंथ का आंसर रहेगा बी। चलो नेक्स्ट, यहां पर इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर था डी, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा भाई इलेवेंथ का डी। ट्वेल्थ का आंसर मैंने पिछले वाली, अ, जो पार्ट में था उसे ठीक कर दिया था, इंडाइनेंट सही है भाई आंसर, बी ऑप्शन सही रहेगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं अंजू जी, हमारा काम ही है मदद करना, ठीक है। ये मैंने सारे वोकैबुलरी के सेशंस में कराए हुए थे, ऑलमोस्ट कवर्ड थे, ठीक है, एक आधा क्वेश्चन कवर्ड नहीं होगा। यहां पर जो आंसर था थर्टींथ क्वेश्चन था वो था इंसेंडियरी स्पीचेस, आंसर क्या था, इंसेंडियरी स्पीचेस, ये आंसर था। फोर्टींथ क्वेश्चन ये देख सकते हैं आप, इसका आंसर है पेरोकियल, सी पेरोकियल आंसर है। Fifteenth question answer is cataclysmically, ठीक है, सी आंसर आपका ठीक है बिल्कुल, C will be your right, हाँ जी सी आपका सही आंसर है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटींथ, यहां पर जो दिया गया था वो था often used and unoriginal ideas, C answer है भाई सिक्सटींथ क्वेश्चन का, याद रखेंगे। धन्यवाद रोहन चौधरी जी।
हाँ जी, सेवनटीन्थ, डिसइंटरेस्टेड, डिसइंटरेस्टेड के लिए इनडिफरेंस हम यूज करते हैं भाई, डिसइंटरेस्टेड के लिए हम इनडिफरेंस यूज करते हैं। हाँ जी, सेवनटीन्थ का आंसर ए है भाई। एटीन्थ देख सकते हैं आप, एटीन्थ का आंसर है सी। ठीक है, इसका आंसर क्या है? सी है भाई। अब मैंने बहुत बार आपको कराया हुआ है, दो तीन बार मैंने क्लासेस में कराया हुआ था वर्ड सेरेंडिपिटी, ठीक है, उसी से रिलेटेड ये वर्ड आया है सेरेंडिपिटस। ठीक है, यहां पर आंसर क्या रहता है इसका? सडन एंड एब्रप्ट, क्योंकि ये इवेंट यहां पर गलत दे दिया गया, इस इवेंट की वजह से ये एनकाउंटर नहीं बना, एनकाउंटर नेगेटिव सेंस में होगा तो सी ऑप्शन रहेगा। ठीक है भाई, मेरे अकॉर्डिंग। हाँ जी, ये रहा। नेक्स्ट है कॉम्प्लकेंसी। ठीक है, ए ऑप्शन आंसर है भाई, ट्वेंटियथ का डायरेक्ट आंसर है। फ्री ऑफ इंटरेस्ट ही इनडिफरेंस होता है गुरी जी, हाँ जी, वही इनडिफरेंस होता है जी हाँ। चलिए, I hope कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। हाँ जी, ठीक है, तो, अ, I hope कि आपका पेपर अच्छा हुआ हो। ठीक है, इस पेपर में जो गुड अटेम्प्ट रहे होंगे वो 85 प्लस रहे होंगे। याद रखिएगा, अगर आपकी एक्यूरेसी 100% है और आपने 85 प्लस सही अटेम्प्ट किए हैं तो आपके चांसेस हैं, प्रॉपर चांसेस हैं। हाँ जी, ठीक है, और, अ, इसके इंटरव्यू की प्रिपरेशन भी हम ज़रूर कराएंगे आपको, and that will be free of cost. आपको जो भी गाइडेंस चाहिए वो ज़रूर प्रोवाइड कराएंगे। अगर आप डिसअपॉइंटेड हुए हैं कि भाई ये मेरे पेपर अच्छे नहीं हुए हैं, ईओ का हो चाहे एपीएफसी का हो, तो don't worry. ठीक है, अगस्त से सितंबर में एएलसी की नोटिफिकेशन आएगी, आप उसकी प्रिपरेशन भी कर सकते हैं आराम से। ठीक है, सिलेबस यही रहता है लेकिन लेवल थोड़ा सा अलग रहता है। ठीक है जी, हाँ जी, वो दूसरी, आ, वीडियो में हमने करा दिए हैं रिशु जी, आप वो जाकर के चेक कर लो। सोनू, बट पेपर उतना टफ नहीं था क्योंकि आप जीएस और, आ, क्योंकि आपकी एक्यूरेसी 100% भी नहीं रही होगी ना, तो मैं वो भी आपसे एक, एक बात कैरी करके चल रहा हूं। ठीक है, तो कोशिश करना कि आपकी सारी जो प्रिपरेशन है वो अच्छे तरीके से हो जाए। हाँ जी, और आप इसकी जो आंसर की है वो टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, you can join there and download the answer key. हाँ जी, भाई मैं एक्सपेक्ट तो यही करूंगा ना, हाँ जी, मैं एक्सपेक्ट तो यही करूंगा, हाँ जी। चलिए ठीक है guys, thank you very much, all the best for your result and don't lose hope अगर पेपर अच्छा नहीं हुआ, ठीक है। पेपर टफ थे, दोनों टफ थे, लेंथी थे पेपर, ठीक है। कोई अगर ये कहे कि पेपर इजी था तो शायद वो मूर्ख है, ठीक है। हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि ईओ एओ की तुलना में ये पेपर इजी था। हाँ जी भाई, सीएपीएफ का तो हमने फुल, अ, क्रैश कोर्स शुरू कर रखा है, ठीक है, यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप वो देख सकते हैं, कभी भी लगा सकते हैं, ठीक है। हाँ जी चलिए ठीक है guys, thank you very much, thank you, thank you. And Success Tree is always there to help you. पिछली बार भी 250 ऑफिसर्स ईओ एओ में दिए थे, इस बार भी चांसेस वही रहेंगे, ठीक है, ज़्यादा ही होंगे, ठीक है जी। तो don't worry about that, we will always be there for you. Thank you guys, thank you very much.